Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise on chapter number 4 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। Prove that the determinant this is independent of theta. हमने क्या करना है, जो भी हमें डिटर्मिनेंट दे, दे रखा है उसको इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा दिखाना है। इसका मतलब क्या है कि हम जब डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड करें और जो हमारे पास रिजल्ट आएगा उसके अंदर थीटा की टर्म नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब क्या हो जाएगा, जो हमारा रिजल्ट है वो इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा है। ठीक है, तो हम इसको क्या करेंगे यहां पे इवेल्युएट। तो क्या करेंगे यहां पे डेल्टा इक्वल टू डिटर्मिनेंट क्या दे रखा है हमें, x sine theta cos theta, आगे क्या है माइनस का साइन थीटा, एलिमेंट्स लिख लेंगे यहां पे minus x one cos theta one और एक्स। अब एक्सपेंड करना आपको आता है, या तो रो के वाइज एक्सपेंड कर लो या कॉलम वाइज एक्सपेंड कर लो, कैसे भी कर सकते हो जैसे आपका दिल करे। मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप रो वाइज एक्सपेंड करो तो अच्छा रहेगा। पहला एलिमेंट क्या है हमारा यहाँ पे x, तो x इंटू ये लाइन कट गई ये कट गई, x की और माइनस एक्स की मल्टीप्लाई करेंगे माइनस एक्स स्क्वायर, वन की वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन हो गया। फिर हमारे पास क्या है साइन थीटा, तो इसको सेकेंड टर्म को लेते हैं हम माइनस, माइनस का साइन थीटा, ये लाइन कट गई ये कट गई, x की माइनस साइन थीटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का x साइन थीटा हो गया, कोस थीटा की वन से करेंगे तो माइनस में कोस थीटा हो गया। फिर क्या है हमारे पास यहां पे प्लस का कोस थीटा, ये लाइन कट गई ये कट गई, वन की माइनस साइन थीटा से करेंगे माइनस का साइन थीटा और माइनस ऑफ माइनस एक्स किससे करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस का एक्स कोस थीटा। इतनी बात क्लियर है। अब इसको हल कर लेंगे हम, सॉल्यूशन देखेंगे इसका। क्या करेंगे, x के अंदर मल्टीप्लाई करो माइनस का एक्स क्यूब, x की माइनस वन से करेंगे तो माइनस का x, माइनस साइन थीटा किससे करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा plus x sine square theta, minus sine theta की माइनस कोस थीटा से करेंगे तो प्लस का साइन थीटा कोस थीटा, फिर प्लस का साइन है, कोस थीटा के अंदर करेंगे तो यहां पे क्या हो जाएगा माइनस और प्लस क्या हो जाएगा बच्चों माइनस, ध्यान रखना माइनस का साइन थीटा कोस थीटा और प्लस कोस थीटा किससे करेंगे तो प्लस का एक्स कोस स्क्वायर थीटा। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब ये देख लो कौन सी टर्म हमारी कैंसिल आउट हो रही है, minus sine theta cos theta से प्लस का sine theta cos theta cancel हो रहा है तो ये आपस में कट गए बच्चों। यहां पे देख लो क्या आ गया मेरे पास, ये क्या है माइनस का एक्स क्यूब, ये माइनस का एक्स, तो यहां पे क्या लिखे हैं minus x cube minus x. ये टर्म और ये टर्म बच गई हमारी, इन दोनों में से क्या कॉमन नजर आ रहा है आपको एक्स, तो यहां पे प्लस में x into sine square theta प्लस में कोस स्क्वायर थीटा। आपको मिसलेनियस एक्सरसाइज सभी चैप्टर्स की करनी है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है ट्वेल्थ क्लास में तो, ठीक है, क्वेश्चन जरूर मिलेंगे आपको। अब यहां पे देखो माइनस का x cube minus x plus में x into sine square theta plus cos square theta किसके इक्वल होती है, वन के, तो यहां पे इंटू वन हो जाएगा। अब x से x cancel हो गया तो इज इक्वल टू किसके आ गया, माइनस का x cube के। अब ध्यान से एक बात देखो बच्चों, जो हमारे पास रिजल्ट आया है उसके अंदर क्या कोई थीटा की टर्म आई है, नहीं आई है। तो यहां पे क्या लिख लेंगे हम, डेल्टा इज, या फिर डेल्टा का मतलब क्या होता है, डिटर्मिनेंट का solution is independent of, independent of theta. This is the answer. यही हमने प्रूव करना था, बस हो गया काम। Without expanding the determinant prove that this determinant equal to this. अब यहां पे क्या कहा है कि आपको एक्सपेंड नहीं करना है डिटर्मिनेंट को और प्रूव करना है कि लेफ्ट हैंड वाला डिटर्मिनेंट राइट हैंड डिटर्मिनेंट के इक्वल है। तो हम क्या करेंगे, यहां पे सॉल्यूशन देखते हैं बच्चों। सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड डिटर्मिनेंट को लेके चलते हैं। लेफ्ट हैंड साइड क्या दे रखा है हमें determinant, A, A square B C, फिर यहां पे B, B square C A, फिर हमें दे रखा है C, C square A B. अब क्या किया जाए, माइंड घुमाओ थोड़ा सा, ध्यान से देखो राइट साइड पे हमें क्यूब वाली टर्म नजर आ रही है, तो क्यूब वाली टर्म यहां पे कैसे बनेगी, हमें पता है हम डिटर्मिनेंट में प्लस माइनस तो कर सकते हैं, प्लस माइनस से तो क्यूब नहीं बनेगा भाई, तो कैसे बनेगा, हमें क्या करना पड़ेगा, किसी एक्सटर्नल वैल्यू से, बाहरी वैल्यू से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तभी क्यूब बन सकता है। हम क्या करेंगे, यहां पे इसको ए क्यूब बनाना है तो पूरी की पूरी रो को ए से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको बी से मल्टीप्लाई, इसको सी से मल्टीप्लाई। तो क्या ऑपरेशन लगेगा हमारा, आर वन को मल्टीप्लाई कर दिया हमने A R one, R two को मल्टीप्लाई कर दिया हमने बी आर टू, और आर थ्री को मल्टीप्लाई कर दिया हमने सी आर थ्री। तो देखो ऊपर वाली, देखो अब मल्टीप्लाई कर रहे हैं इनको तो सेम वैल्यू से हमें डिवाइड भी करना पड़ेगा। ऐसा अपने घर का राज नहीं है हम किसी चीज को कुछ भी कर देंगे। अब किसी को हम किसी चीज से मल्टीप्लाई करते हैं तो सेम चीज को डिवाइड भी करना पड़ता है। अगर मान लो हमें लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड कोई टर्म दे रखी है, अगर इधर कुछ ऐड करते तो इधर भी ऐड करना पड़ेगा। तो यहां पे क्या करेंगे हम, ए बी सी से मल्टीप्लाई हो रही है तो ए बी सी से हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। यहां पे ए से मल्टीप्लाई करो तो क्या हो गया, ए स्क्वायर, ये ए क्यूब और ये क्या बन जाएगा, ए बी सी। इसको बी से मल्टीप्लाई करो तो क्या बन गया, बी स्क्वायर बी क्यूब और ये भी क्या हो जाएगा, ए बी सी। इसको हम सी से मल्टीप्लाई करें तो क्या हो गया, सी स्क्वायर सी क्यूब और ए बी सी।
ठीक है, अब यहां पे ध्यान से देखो, ए बी सी इसमें से, इसमें से, इसमें से, पूरी कॉलम में से कॉमन आ रहा है तो बाहर निकाल लो। तो क्या हो गया, ए बी सी अपॉन में ए बी सी हो गया। अंदर देख लो क्या बच गया, यहां पे A square B square C square, ये A cube B cube C cube, और यहां पे क्या बच जाएगा हमारा वन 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 आ गया। एबीसी से एबीसी कैंसिल हो गया बच्चों। अब एक चीज ध्यान से देखो, जो हमारी राइट हैंड साइड थी और ये साइड है, आ तो कुछ कुछ सेम गई, बस थोड़ा सा कॉलम का हरक फर्क है, थोड़ा सा इंटरचेंज है। तो हम क्या करेंगे, कॉलम को आपस में एक्सचेंज कर सकते हैं, ये हमने डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टीज में पढ़ा था। तो क्या करेंगे हम यहाँ पे C1 को इंटरचेंज कर लेंगे C3 से और C2 को इंटरचेंज कर लेंगे C3 से। तो देखो क्या बन गया हमारा यहाँ पे, जो हमारा वन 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 था ये क्या था C1, इसकी जगह हमारा क्या जाएगा, पहले C3 जाएगा। C1 और C3 को एक्सचेंज करेंगे तो देखो क्या बनेगा, वन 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 यहां आ गया, ये A square B square C square इसकी जगह जाएगा A square B square C square. फिर हमारा बीच में क्या रह जाएगा, A cube B cube C cube. बन गया या नहीं बन गया, हो गया। अब दूसरे वाले ऑपरेशन को देखो, C2 और C3 को एक्सचेंज करना है क्योंकि हमें क्यूब पीछे चाहिए, बीच वाली रो में हमें स्क्वायर चाहिए। तो ये C2 है, ये C3 है, इसको भी एक्सचेंज कर दो। तो हमारा रिजल्ट क्या आ गया यहाँ पे वन वन वन, यहाँ पे A square B square C square और यहाँ पे A cube B cube C cube. Hence proved. यही चीज तो प्रूव करनी थी हमें। इवेल्युएट करना है हमें इस डिटर्मिनेंट को। अब बच्चों देखो, इसको इवेल्युएट करने से मतलब क्या है, आप इस पे ऑपरेशन लगाओ या इसको एक्सपेंड करो या कैसे भी करो, को क्योंकि यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं कर रखा, हमें बस इसके रिजल्ट से मतलब है। तो सबसे बेस्ट तरीका होता है हमारा क्या, एक्सपेंड करके, अगर आपकी कैलकुलेशन स्ट्रोंग है तो। तो देखो कैसे करेंगे, यहाँ पे इसको डेल्टा इक्वल टू मानते हैं, हमारे पास डिटर्मिनेंट क्या दे रखा है, कोस अल्फा कोस बीटा, ध्यान से रखना इनको। फिर क्या है, कोस अल्फा साइन बीटा, और फिर क्या है माइनस का साइन अल्फा। यहां पे क्या है माइनस का साइन बीटा कोस बीटा और जीरो। यहां पे क्या है हमारे पास साइन अल्फा कोस बीटा, फिर क्या है साइन अल्फा साइन बीटा और कोस अल्फा। ये हमें यहां पे टर्म दे रखी है। अब इसको एक्सपेंड करना है, रो वाइज एक्सपेंड करेंगे बेटर रहेगा। ये हमारा क्या है फर्स्ट एलिमेंट, तो इसके अलोंग एक्सपेंड करेंगे तो कोस अल्फा कोस बीटा तो हमारा क्या हो गया बाहर, इनटू ये लाइन कट गई, ये कट गई, कोस अल्फा की कोस बीटा से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा कोस अल्फा कोस बीटा, और जीरो की इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस में जीरो। क्लियर। सेकेंड टर्म क्या लेते हैं हम नेगेटिव, तो माइनस का cos alpha cos sine beta ये लाइन कट गई, ये कट गई। कोस अल्फा की साइन बीटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का क्या हो गया यहाँ पे कोस अल्फा साइन बीटा, और यहाँ पे इसकी इससे करेंगे तो माइनस में जीरो। क्लियर। थर्ड वाली टर्म पे चलो क्या है, माइनस का साइन अल्फा इंटू, ये लाइन कट गई, ये कट गई, इसकी इससे गुना, इसकी इससे गुना, साइन अल्फा साइन बीटा की इससे करेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस का साइन अल्फा, और साइन बीटा और साइन बीटा क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर बीटा, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस में क्या आएगा, कोस बीटा की इससे करो तो क्या हो जाएगा sine alpha cos square beta. हो गई मल्टीप्लीकेशन। अब इसको सॉल्यूशन देखते हैं क्या आएगा। कोस अल्फा कोस बीटा की कोस अल्फा कोस बीटा से गुना, तो क्या हो गया cos square alpha cos square beta. Clear. Next minus cos alpha sine beta की माइनस के कोस अल्फा साइन बीटा से करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो गया, कोस अल्फा की कोस अल्फा से cos square alpha, sine beta की साइन बीटा से तो साइन स्क्वायर बीटा, ये भी हो गया। आगे देखते हैं, माइनस साइन अल्फा की इससे करो, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस का, साइन अल्फा और साइन अल्फा क्या हो गया साइन स्क्वायर अल्फा, और ये sine square beta. Minus sine alpha की माइनस इससे करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, साइन अल्फा और साइन अल्फा क्या हो गया साइन स्क्वायर अल्फा, और ये कोस स्क्वायर बीटा। हो गया इतना काम फिनिश, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो क्या कॉमन हमें नजर आ रहा है, यहां पे देखो कोस स्क्वायर अल्फा और कोस स्क्वायर अल्फा कॉमन आ रहा है, तो यहां से ले लेंगे हम कोस स्क्वायर अल्फा कॉमन। अंदर क्या बच गया बच्चों कोस स्क्वायर बीटा प्लस में साइन स्क्वायर बीटा। इस वाली टर्म में से देखो क्या कॉमन आ रहा है बच्चों, साइन स्क्वायर अल्फा कॉमन आ रहा है, तो यहां पे क्या करेंगे प्लस का साइन स्क्वायर अल्फा, अंदर क्या बच गया साइन स्क्वायर बीटा प्लस में कोस स्क्वायर बीटा। अब तो दिल खुश हो गया होगा, ये एवरग्रीन फॉर्मूले दिख गए आपको ट्राइगोनोमेट्री के, इनकी वैल्यू क्या होती है वन होती है। तो यहाँ पे क्या हो गया मेरा, ये वन हो गया, वन की कोस स्क्वायर अल्फा से multiply cos square alpha plus में इसकी वन से मल्टीप्लाई साइन स्क्वायर अल्फा, तो क्या आ गया मेरे पास cos square alpha plus sine square alpha is equal to one. ठीक है, तो हमें तो बस इवेल्युएट करना था, आंसर आ गया हमारे पास। तो this is the answer of a this determinant. I hope question clear है। अगर आपको चैनल अच्छा लगता है nexa classes तो प्लीज आपके टीचर की रिक्वेस्ट है एक चैनल को सब्सक्राइब देके जाइए, एक कमेंट करके लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा चैनल को शेयर कर दीजिए। If A, B and C are real numbers and delta equal to this determinant equal to zero, then show that either A plus B plus C equal to zero और A equal to B equal to C. हमें क्या करना है, अगर ये डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो दे रखा है तो हमें इन कंडीशंस को फुलफिल करके दिखाना है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले डिटर्मिनेंट जो हमें दे रखा है उसको लिखेंगे, b plus सी है, c plus a है, a plus b है। ध्यान से लिखना है, c plus a, a plus b, b plus c।
और A plus B, B plus C और सी प्लस ए। अब क्या करें हम, सबसे पहले ध्यान से देखो बच्चों, हमें a plus B plus C को जीरो दिखाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहां पे a plus B plus C बनाना पड़ेगा। तो कैसे बनेगा ध्यान से देखो, C1 कॉलम में अगर मैं C1 plus C2 plus C3 add कर दूं, इस कॉलम में अगर इन सेकंड और थर्ड कॉलम को ऐड कर दूं तो क्या बनेगा, देखो ध्यान से, बिल्कुल सिंपल सा काम है। B प्लस सी में C plus A, A plus B add करूं तो देखो टू ए हो जाएंगी, टू बी हो जाएंगे, टू सी हो जाएंगे मेरे पास। तो यहां पे क्या हो जाएगा, twice of A plus B plus C बन जाएगा। सिमिलरली यहां पे इन तीनों को ऐड करूंगा तो ये भी twice of A plus B plus C बन जाएगा। इन तीनों को भी ऐड करूंगा तो ये भी क्या बन जाएगा, twice of A plus B plus C बन जाएगा। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आई थिंक क्लियर। सेकंड और थर्ड कॉलम को एज इट इज रखो क्योंकि हमने कोई ऑपरेशन नहीं लगाया। C plus A, A plus B, B plus C, ये क्या है, A plus B, B plus C और सी प्लस ए। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। अब बच्चों ध्यान से देखो, यहाँ पे twice of A plus B plus C, यहाँ पे भी twice of A plus B plus C और ये भी कॉमन आ रहा है, निकाल दो भाई कॉमन। तो twice of A plus B plus C हमारा कॉमन आ गया। अंदर क्या बच गया यहाँ पे वन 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 और ये सी प्लस ए, यहाँ पे ए प्लस बी और यहाँ पे बी प्लस सी, यहाँ पे आ जाएगा A plus B, B plus C और सी प्लस ए। कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब क्या करना है हमें, हम क्या करते हैं इस तरीके की सिचुएशन में प्रीवियस एक्सरसाइजेज में सीख के आए हैं, जब भी हमारे पास वन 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 आ जाए तो क्या करो, किसी टू वैल्यूज को जीरो बनाने की कोशिश करो जिससे हमें एक्सपेंड करने में आसानी रहे। तो हमें या क्या करना है, इसको और इसको जीरो बनाना है। ये कौन सी रो में है, सेकंड रो में, ये कौन सी में है, थर्ड रो में। तो R2 और R3 पे ऑपरेशन लगा देंगे हम। तो क्या ऑपरेशन लगाएंगे यहां पे ध्यान से देखो, अगर मैं ऑपरेशन लगा दूं R2 पे, R2 goes to R2 minus R1, और R3 पे ऑपरेशन लगा दूं, R3 goes to R3 minus R1, तो जीरो बन जाएगा। देखो क्या बनेगा, ध्यान से, बिल्कुल ध्यान से देखना। हमारे R1 पे तो कोई ऑपरेशन नहीं लगा है तो R1 हमारा एज इट इज रहेगा। क्या रहेगा, वन, सी प्लस ए और ए प्लस बी, ये हो गया। सेकंड पे आ जाओ बच्चों, यहां पे बाहर ये जरूर लिख लो भाई, twice of A plus B plus C, क्योंकि ये रह जाता है कई बार। यहां पे वन माइनस वन किया, are to में से हमने आर वन को सब्ट्रैक्ट करना था, are to ये है, आर वन ये है, वन में से वन गया जीरो, ए प्लस बी में से सी माइनस ए किया तो ये क्या बन गया मेरा, यहां पे बन जाएगा मेरा बी माइनस सी, ये बन जाएगा सी माइनस ए। फिर आर थ्री में से आर वन को सब्ट्रैक्ट करना है तो वन माइनस वन क्या हो जाएगा जीरो, बी प्लस सी में से माइनस सी माइनस ए करेंगे तो ये क्या बन जाएगा मेरा बी माइनस ए, और ये क्या बन जाएगा हमारा सी माइनस बी बन जाएगा। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आई थिंक क्लियर है, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पे twice of A plus B plus C अब इसको क्या कर लो, एक्सपेंड कर लो, बिल्कुल इजी है। तो वन इंटू ये लाइन कट गई, ये कट गई, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे b माइनस सी इंटू में c माइनस बी माइनस इन दोनों की multiply c minus a into b minus a. ये चीज आ गई, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखते हैं आगे, twice of a plus b plus c into में b की c से मल्टीप्लाई की बी सी, बी की माइनस बी से की माइनस का बी स्क्वायर, माइनस सी की c से की तो माइनस का सी स्क्वायर, माइनस सी की बी से की तो माइनस का ओ प्लस का बी सी। क्लियर? आगे आ जाओ, माइनस का यहां पे साइन इस तरीके से रखो, बड़ी ब्रैकेट लगा लो, क्योंकि बाहर माइनस हो ना ब्रैकेट लगा लिया करो, नहीं तो साइन में मिस्टेक कर जाओगे। सी की बी से मल्टीप्लाई की सी बी, सी की ए से मल्टीप्लाई की माइनस का ए सी, माइनस ए की इससे की तो माइनस का ए बी, माइनस ए की इससे की तो प्लस का ए स्क्वायर। क्लियर है या नहीं? अब इसको देखो क्या आया, twice of a plus b plus c into, इसको देखो ध्यान से, यहां पे क्या है हमारे पास बी सी, ठीक है, उसके बाद माइनस का बी स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर प्लस का बी सी, माइनस अंदर लेके जाएंगे माइनस का, यहां पे भी सी बी है या बी सी है, माइनस का बी सी, और ये क्या हो जाएगा प्लस का ए सी, और ये प्लस का ए बी और माइनस का ए स्क्वायर। साइन अंदर लेके बस, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब ध्यान से देखो बच्चों, यहां पे क्या पेयर बन रहे हैं हमारे, twice of a plus b plus c into, जो स्क्वायर वाली टर्म है उनको आगे लिख लो, माइनस का ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर। ये क्या हो जाएगा हमारा, एक बीसी से एक बीसी कैंसिल है, यहां पे क्या हो जाएगा प्लस का बीसी और प्लस का एसी और प्लस का ए बी। कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ी सी कैलकुलेशन ये इस क्वेश्चन में और कुछ भी नहीं है। अब देखो माइनस के साइन को क्या करो, बाहर निकाल लो और इस टू को कर दो अंदर मल्टीप्लाई। तो माइनस के साइन को बाहर लेके आएंगे तो minus a plus b plus c हो जाएगा इनटू में टू को अंदर लेके जाएंगे तो देखो जो भी माइनस वाले हैं वो प्लस हो जाएंगे, प्लस वाले माइनस हो जाएंगे क्योंकि माइनस बाहर जा चुका। ये क्या हो जाएगा टू ए स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा हमारा प्लस का टू बी स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा प्लस का टू सी स्क्वायर, ये क्या हो गया प्लस का टू बी सी, ये हमारा टू ए सी और टू ए बी। कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो यहां पे फॉर्मूला बनेगा बच्चों, minus a plus b plus c, two a square को क्या लिख सकता हूं मैं, a square plus a square, यहां पे b square plus b square, यहां पे c square plus c square, और यहां पे देखो ये माइनस अंदर आया था, माइनस कॉमन लिया था तो बच्चों ये प्लस वाले माइनस हो जाएंगे, ये गलत कर गए थे हम, ये भी माइनस का, ये भी माइनस का, ये भी माइनस का, तो ये क्या हो जाएगा माइनस का टू बी सी, ये माइनस का टू ए सी और माइनस का two a b. Clear? Next करेंगे क्या, minus a plus b plus c इनटू में देखो ए स्क्वायर बी स्क्वायर और माइनस का ए बी क्या बन गया, A square plus B square minus two A B, ये ये और ये वाली टर्म <clears throat> क्या बन गया, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन गया या नहीं बन गया, बिल्कुल बन गया सर। अब देखो यहां पे क्या है बी सी, तो एक B square C square minus two B C क्या बन गया, बी माइनस सी का whole square. A square plus C square minus two A C क्या बन गया, ए माइनस सी का होल स्क्वायर। ये आ गया हमारा एक्सपेंड होके, क्लियर है। अब हमने क्या देखा था, जो स्टार्टिंग में दे रखा है इस डिटर्मिनेंट का रिजल्ट इक्वल टू जीरो दे रखा है, तो इसको हम क्या मानेंगे, इक्वल टू जीरो। अब ये टर्म जो हमारी जीरो के इक्वल है तो इसका मतलब या तो ये टर्म जीरो होगी या ये टर्म जीरो होगी। तो यहां पे क्या करेंगे हम, a plus B plus C equal to zero. एक चीज तो हुई ब्रो, तभी तो हमारी ये जीरो हो सकती है अगर a plus B plus C zero हो, या फिर ये टर्म्स हमारी जीरो के इक्वल हो, मतलब a minus B का स्क्वायर इक्वल टू जीरो हो, तो यहां पे स्क्वायर उस तरफ जाएगा तो a minus B equal to zero, तो मतलब a equal to be आ गया। यहां पे b minus सी का होल स्क्वायर जीरो करेंगे तो यहां से क्या आ जाएगा, b equal to सी हो जाएगा। यहां पे a minus सी का होल स्क्वायर जीरो करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा, a minus C equal to zero, इसका मतलब a equal to सी हो जाएगा। यही चीज तो हमें दिखानी थी बस, a equal to B, B equal to C और a equal to C, इन तीनों से हम क्या लिख देंगे, हम a equal to क्या है, b equal to C। Solve the equation this, this determinant equal to zero दे रखा है और a की value not equal to zero है, तो हमें क्या करना है यहाँ पे सोल्व the equation से मतलब है x की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो किस तरीके से करेंगे चलिए देखते हैं सॉल्यूशन इसका। यहां पे क्या करते हैं, इस डिटर्मिनेंट को डेल्टा इक्वल टू मानते हैं, क्या है x plus ए, x और x, यहां पे क्या है x, x plus ए और ये भी x, और ये क्या है x, x और x plus A equal to zero. हम क्या करेंगे यहां पे इसको सिंप्लीफाई करेंगे। ध्यान से देखो बच्चों, हमारे पास क्या है, ये कॉलम फर्स्ट है, ये कॉलम सेकंड है, कॉलम थ्री है। तो क्या कर लो simply C one goes to C one plus C two plus C three, तीनों कॉलम्स को ऐड कर लो। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे x plus A plus x plus x करेंगे तो क्या हो गया थ्री एक्स प्लस ए, ये क्या आ जाएगा हमारा x और ये भी x, इन तीनों को ऐड करो तो ये भी क्या आ गया थ्री एक्स प्लस ए, और ये क्या बच गया यहाँ पे x plus ए और x, इन तीनों को ऐड करेंगे तो थ्री एक्स प्लस ए और फिर ये x और x plus ए। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यहां पे three x plus A common आ रहा है, कॉमन ले लो भाई, delta equal to three x plus A common ले लिया हमने। अंदर क्या बच गया यहाँ पे वन वन वन, यहां पे क्या आ गया x, x plus ए और x, यहां पे x, x और x plus ए।
क्लियर। अब देखो इसके अंदर मैंने आपको बताया था डिटर्मिनेंट इस कंडीशन में आ जाए, तीन वन मिल जाए हमें रो में या कॉलम में, तो किसी दो को जीरो बना लो। तो कैसे बनेंगे हमारे ऑपरेशन सिंपल से होते हैं। R two goes to R two minus R one कर दो, और थर्ड रो पे ऑपरेशन लगाएंगे R three goes to R three minus R one कर लो। ये दो ऑपरेशन लगाने होते हैं। तो यहां पे देखो डेल्टा इक्वल टू क्या आ गया, three x plus a into, यहां पे क्या हो जाएगा हमारा first row as it is रहेगी वन एक्स एक्स, वन में से वन गया जीरो, एक्स प्लस ए में से एक्स गया तो ए, एक्स में से एक्स गया जीरो। क्लियर। यहां पे देखो फिर वन में से वन गया जीरो, एक्स में से एक्स गया जीरो, एक्स प्लस ए में से एक्स गया ए, ये आ गया। अब इसको एक्सपेंड कर दो तो डेल्टा इक्वल टू क्या आ गया, three x plus a into, यहां पे वन इंटू, ये लाइन कट गई, ये कट गई, ए की ए से मल्टीप्लाई करेंगे ए स्क्वायर, जीरो की जीरो से मल्टीप्लाई माइनस जीरो, ठीक है। तो डेल्टा इक्वल टू क्या आ गया, three x plus a into a square की वन से मल्टीप्लाई ए स्क्वायर, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो डेल्टा इज इक्वल टू क्या आ गया, three a square x plus में, नहीं मल्टीप्लाई करने की जरूरत भी नहीं है, इज इक्वल टू किसके था हमारे ये जीरो के इक्वल, ठीक है। तो यहां पे क्या हो जाएगा हमारा, ए तो नॉट इक्वल टू जीरो है हमारा, ये कंडीशन तो जीरो हो ही नहीं सकती, तो हमारा क्या हो जाएगा three x plus a is equal to क्या हो जाएगा जीरो, ये कंडीशन हमारी जीरो के इक्वल होगी। तो यहां पे क्या आ गया हमारा three x is equal to minus a और एक्स इज इक्वल टू क्या आ गया माइनस का a by three. This is the answer. Prove that this determinant equal to four a square b square c square. हमें क्या करना है, इस डिटर्मिनेंट को इसके इक्वल प्रूव करना है। तो कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्या दे रखा है हमें यहां पे, इसको डेल्टा एज्यूम करते हैं, delta equal to a square b c a c plus c square. Next क्या है, a square plus a b, b square और ए सी। फिर क्या दे रखा है, a b, b square plus b c और सी स्क्वायर, ये दे रखा है हमें। तो सबसे पहले ध्यान से देखो हमारे पास यहां पे क्या नजर आ रहा है आपको, इसमें ए कॉमन आ रहा है, इसमें से भी ए कॉमन आ रहा है, इसमें से भी ए कॉमन आ रहा है, बाहर निकाल लो, निकाल दिया भाई ए कॉमन, यहां से बी कॉमन आ रहा है, यहां से सी कॉमन आ रहा है, तो ए बी सी हमारा आ गया कॉमन। अंदर क्या बच गया, यहां पे ए बच जाएगा, यहां पे ए प्लस बी बच गया और यहां पे बच गया बी। यहां पे क्या आ जाएगा, बी कॉमन लेंगे तो यहां पे बच गया सी, ये बी और यहां पे बी प्लस सी। इसमें से सी कॉमन लिया तो सी बाहर चला गया तो ए प्लस सी बच गया, यहां पे हमारे पास ए आ गया और यहां पे आ गया सी।
ये तो सिंपल सा काम था, नजर आ रहा था हमें। उसके बाद क्या करना है, हमें किसी न किसी को जीरो बनाना है। तो कैसे बनाएं हम देखते हैं, बिल्कुल सिंपल सा ऑपरेशन है। ये हमारी रो फर्स्ट है, तो आर वन गोज टू, अगर मैं आर वन और are to को, इसको आर वन और आर थ्री को ऐड कर दूं और उसमें से are to को सब्ट्रैक्ट कर दूं, देखो ए प्लस बी करूंगा, इसमें से ए माइनस बी कर दूंगा, जीरो हो जाएगा। तो आर वन पे ऑपरेशन क्या लगाया मैंने, आर वन और आर थ्री को तो ऐड किया और माइनस कर दिया are to को। ए और बी को ऐड करूंगा, ए बी बन गया, ए बी में से माइनस ए माइनस बी करेंगे तो जीरो हो गया। तो देखो क्या बना, यहां पे ए बी सी कॉमन अंदर, ए प्लस बी किया, ए प्लस बी माइनस में ए माइनस माइनस बी होगा तो ये हो गया जीरो। देखो कैसे आर वन आर थ्री को ऐड किया, ए और बी को ऐड किया, ए प्लस बी हो गया, उसमें से are to को सब्ट्रैक्ट करना है तो माइनस ए माइनस बी हो जाएगा, कट गए सारे, तो क्या बन गया जीरो। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। फिर यहाँ पे सी को बी प्लस सी में ऐड किया तो क्या हो गया हमारा, बी प्लस सी और सी क्या हो गया हमारा, B plus two C minus B किया तो हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा टू सी। सेम यहाँ पे हमने इसको ऐड किया तो ये भी क्या हो जाएगा हमारा टू सी। यहाँ पे आ जाओ, ये सेकंड रो और थर्ड रो हमारी सेम रहेंगी, ए प्लस बी, ये बी, ये ए, ये बी, ये बी प्लस सी और ये हमारी सी। अब फिर क्या करना है हमें, कोई और जीरो देखना है कैसे बनेगा। अब देखो टू सी में से टू सी सब्ट्रैक्ट कर दूं, ये भी जीरो बन रहा है। दो अगर हमारे पास वैल्यू जीरो आ गई तो एक्सपेंड करना बिल्कुल इजी हो जाएगा। तो मैं यहां पे क्या ऑपरेशन लगाऊं, मैं C two goes to C two minus C three, C two column में से सी थ्री को सब्ट्रैक्ट कर लिया। अब आपको पता है डिटर्मिनेंट में रो और कॉलम के मिक्स ऑपरेशन लगा सकते हैं, बट ऐसा मैट्रिक्स में पॉसिबल नहीं होता है। तो यहां पे क्या बन गया मेरे पास, ए बी सी कॉमन, अंदर क्या बच गया यहाँ पे, ये तो हमारी सेम फिक्स रहेगी, क्या आएगी ये जीरो, ए प्लस बी और बी। यहां पे क्या आ जाएगा हमारा C two minus C three किया है, इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दिया, two C minus two C क्या हो जाएगा जीरो। उसके बाद बी में से ए गया तो बी माइनस ए, और यहां पे B plus C minus C करेंगे तो ये बी आ गया, और ये हमारी एज it is रहेगी टू सी ए और सी। हो गया क्लियर। अब हम क्या करें, इसको एक्सपेंड कर लो बेशक से, क्या करेंगे टू सी के अलोंग एक्सपेंड कर दो, तो क्या हो जाएगा ए बी सी तो हमारा बाहर रह गया, ये इनके अलोंग तो एक्सपेंड होगा ही नहीं, तो टू सी के अलोंग एक्सपेंड करेंगे तो टू सी इंटू ये लाइन कट गई, ये कट गई, बी की इससे multiply B into A plus B minus में इसकी इससे multiply B into B minus A, तो क्या आ गया A B C into two C बाहर रहने दो, अंदर करो मल्टीप्लाई, बी की ए से मल्टीप्लाई बी ए, बी की बी से मल्टीप्लाई प्लस का बी स्क्वायर, माइनस बी के अंदर करेंगे माइनस का बी स्क्वायर और प्लस का ए बी, ये कट गया। तो यहां पे क्या आ गया हमारा A B C into twice of C into A B और ए बी क्या हो गया हमारा twice of A B. Clear है? तो यहां पे देखो बच्चों क्या आ गया, टू इंटू टू क्या हो गया फोर, और ये क्या हो गया हमारे पास A B C into A B C. तो क्या आ गया four into A square B square C square. Hence proved. If A inverse equal to this and B equal to this matrix, then find A B inverse. हमें क्या है यहाँ पे A inverse दे रखा है, B मैट्रिक्स दे रखी है और इनकी हेल्प से हमें A B का इनवर्स फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले देखो ध्यान से, यहाँ पे हमें निकालना क्या है, A B का इनवर्स फाइंड आउट करना है। किसके इक्वल होगा, अगर मैं इसको ओपन करता हूं तो किसके इक्वल आ जाएगा हमारा B इनवर्स इंटू में A इनवर्स। अब यहां पे A इनवर्स की वैल्यू तो हमें पता है, B इनवर्स की वैल्यू नहीं पता है, तो B इनवर्स हमें क्या करना पड़ेगा, इस मैट्रिक्स से फाइंड आउट करना पड़ेगा। फिर हम यहाँ पे इनकी मल्टीप्लीकेशन कर लेंगे। तो ध्यान से देखो हमें B मैट्रिक्स दे क्या रखी है वो लिखेंगे यहाँ पे पहले one two minus two minus one three और जीरो जीरो माइनस टू और वन, ये मैट्रिक्स दे रखी है। अब इसका हमें इनवर्स फाइंड आउट करना है। अब इनवर्स निकालने के इतने सारे आपने क्वेश्चन कर लिए हैं, अब यहाँ पे इजीली हम फाइंड आउट कर सकते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट ऑफ बी निकाल लेंगे। क्या होगा, वन इंटू ये लाइन कट गई, ये कट गई, थ्री वन जा थ्री, माइनस में जीरो हो जाएगा। फिर यहाँ पे माइनस टू इंटू ये कट गया, ये कट गया, वन की माइनस वन से मल्टीप्लाई माइनस वन और जीरो की जीरो से मल्टीप्लाई जीरो। फिर यहाँ पे माइनस टू ऑफ ये लाइन कट गई, ये कट गई, तो माइनस टू की माइनस वन से करेंगे तो टू और माइनस में जीरो हो जाएगा। यहाँ पे देखते हैं क्या सिंप्लीफाई करके आया, determinant B equal to three की वन से मल्टीप्लाई थ्री, माइनस टू की माइनस वन से करेंगे तो क्या हो जाएगा प्लस का टू, और यहाँ पे माइनस टू की टू से करेंगे तो माइनस का फोर, थ्री और टू फाइव माइनस फोर कितना आ गया वन। अब डिटर्मिनेंट बी वन आ गया जो कि हमारा क्या है नॉट इक्वल टू जीरो, इसका मतलब इसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। अब इनवर्स एग्जिस्ट करेगा इसके लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, इसके सभी एलिमेंट्स जो हैं इसके हमें कोफैक्टर फाइंड आउट करने पड़ेंगे बच्चों, करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट एलिमेंट है तो इसका कोफैक्टर क्या होगा ए वन वन, किसके इक्वल होगा माइनस वन की power one plus one into M one one. यही तो स्टेप होता है हमारा कोफैक्टर निकालने का। माइनस वन की पावर इवन है तो प्लस वन हो गया इंटू एम वन वन का मतलब क्या है, ये कट गया, ये कट गया, थ्री वन जा थ्री, तो थ्री वन जा थ्री क्या आ गया यहाँ पे ए वन वन आ गया। अब ऐसे ही हम क्या करेंगे, सारे के सारे कोफैक्टर जल्दी जल्दी निकाल लेते हैं। ए वन टू निकाल लेंगे, मेरे पास आ जाएगा यहाँ पे माइनस वन की power one plus two into M one two, तो क्या हो गया यहाँ पे minus one multiply M one two की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस वन। अब मैं सारे के सारे नहीं बताऊंगा, मैं जल्दी जल्दी से निकाल लेता हूं। ए वन थ्री क्या होगा मेरा यहाँ पे, ये आ जाएगा मेरा टू, फिर आएगा ए टू वन, ये भी आ जाएगा टू, ए टू टू क्या आ जाएगा, सेकेंड रो सेकेंड कॉलम को छोड़ेंगे तो टू और टू फोर हो गया हमारा, और ये भी आ गया वन। ए टू थ्री की अगर मैं बात करूं ये आएगा मेरा टू, फिर ए थ्री वन देखूंगा सिक्स आएगा, ए थ्री टू देखेंगे तो टू आ जाएगा, और ए थ्री थ्री देखूंगा तो मैं क्या आएगा मेरा टू और थ्री फाइव आ जाएगा। अब आप ये सोच रहे होगे इतनी जल्दी कैसे निकाले, मुझे प्रैक्टिस है कि second row third column third row second column, और मुझे पता है यहाँ पे ओड पावर होती है, ऑड वैल्यू होती है थ्री और टू फाइव, तो हमारा जो साइन है इनका चेंज हो जाता है। ये चीज थोड़ी सी प्रैक्टिस से आपको भी आ जाएगी। अब ये हमारे पास कोफैक्टर्स आ चुके, अब हमें क्या निकालना है यहाँ पे एडजॉइंट ऑफ ए निकालना है बच्चों। पहले ए तो नहीं है, हमने बी मैट्रिक्स माना था तो एडजॉइंट ऑफ बी निकाल लेंगे। किसके इक्वल होगा, पहले कोफैक्टर लिखो क्या है यहाँ पे। ये आए थे हमारे पास थ्री वन टू, फिर आया था टू वन टू, फिर आया था सिक्स टू फाइव। इसका हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे ट्रांसपोज। ट्रांसपोज करेंगे तो क्या आ जाएगा, adjoint of B equal to, row की कॉलम बना लो बच्चों, ये हमारी रो है तो कॉलम बन गई थ्री वन टू, ये सेकंड रो है तो टू वन टू हो गई, थर्ड वाली रो क्या है सिक्स टू फाइव, तो ये हमारी कॉलम बन गई six two five. Adjoint of B आपके सामने आ चुका। अब आपको पता है B inverse is equal to क्या होगा, one by determinant of B into adjoint of B के equal. One by determinant of B कितना निकला था हमारा वन, तो वन बाय वन इंटू यहाँ पे एडजॉइंट बी क्या है हमारा three two six one one two और टू टू फाइव। तो बी इनवर्स किसके इक्वल हो गया हमारा, यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई करेंगे same as it is matrix रह जाएगी three two six one one two और टू टू फाइव। कोई भी प्रॉब्लम किसी प्रकार की नहीं होनी चाहिए। बी इनवर्स आ चुका आपके पास, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें क्या निकालना है यहाँ पे ध्यान से देखो, A B inverse is equal to किसके होगा, B inverse into A inverse. तो यहाँ पे बी इनवर्स की वैल्यू क्या आई हमारी, ये matrix three two six one one two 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 five. इसकी मल्टीप्लीकेशन किससे हो जाएगी हमारी, ए इनवर्स से। ए इनवर्स ऑलरेडी दे रखा है हमें यहाँ पे, ठीक है, ये ए इनवर्स दे रखा है, तो यहाँ पे वैल्यू लिखेंगे थ्री माइनस वन और वन, माइनस का फिफ्टीन सिक्स और माइनस फाइव और फाइव माइनस टू और टू। क्लियर। अब इसकी मल्टीप्लीकेशन करनी है हमें रो की कॉलम वाइज मल्टीप्लीकेशन, तो देख लेते हैं क्या आएगी यहाँ पे। थ्री की थ्री से मल्टीप्लाई, थ्री थ्री जा नाइन, टू की फिफ्टीन से माइनस का थर्टी और सिक्स फाइव जा थर्टी। फिर नेक्स्ट पे चलो, थ्री की माइनस वन से माइनस थ्री, सिक्स टू जा ट्वेल्व और माइनस ट्वेल्व। थ्री की वन से करेंगे थ्री वन जा थ्री, फाइव की टू से करेंगे माइनस का टेन और सिक्स की टू से करेंगे प्लस का ट्वेल्व। आगे आ जाओ, वन की थ्री से करेंगे तो थ्री, वन की माइनस फिफ्टीन से माइनस फिफ्टीन, टू की फाइव से करेंगे प्लस का टेन। फिर वन की माइनस वन से करेंगे माइनस वन, वन की सिक्स से करेंगे तो प्लस का सिक्स, टू की माइनस टू से करेंगे माइनस का फोर। फिर वन की वन से करेंगे वन, वन की माइनस फाइव से करेंगे माइनस फाइव, टू की टू से करेंगे तो प्लस का फोर। टू की थ्री से करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे टू थ्री जा सिक्स, फिर टू की माइनस फिफ्टीन से करेंगे माइनस का थर्टी और फाइव फाइव जा प्लस का ट्वेंटी फाइव। फिर टू की माइनस वन से करो माइनस का टू, टू सिक्स जा प्लस का ट्वेल्व और फाइव टू जा माइनस टेन। टू की वन से की तो टू, टू की माइनस फाइव से करेंगे तो माइनस का फाइव टू जा टेन और फाइव की टू से करेंगे तो फाइव टू जा टेन। ये आ गया हमारे पास। अब इसकी कैलकुलेशन देख लो बच्चों क्या आ गई हमारे पास। ये हमने देखना है यहाँ पे थर्टी से थर्टी कैंसिल आउट, तो यहाँ पे क्या बच गया मेरे पास, तो ये आ गया मेरा यहाँ पे थर्टी से थर्टी कैंसिल होके नाइन, ये ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल माइनस थ्री, यहाँ पे क्या आ जाएगा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन में से टेन गया तो मेरा क्या आ जाएगा फाइव। यहाँ पे क्या आ जाएगा टेन और थ्री फिफ्टीन, टेन और थ्री थर्टीन माइनस फिफ्टीन क्या हो गया माइनस का टू, ये हो गया वन और यहाँ पे क्या आ गया जीरो। ये आ गया मेरा ये ट्वेंटी फाइव और सिक्स क्या हो गया थर्टी वन में से थर्टी क्या बच्चों वन, फिर ये जीरो हो जाएगा हमारा टेन, टेन और टू माइनस ट्वेल्व और प्लस ट्वेल्व जीरो, और यहाँ पे क्या हो जाएगा टेन से टेन कैंसिल तो ये आ गया टू। तो मेरे पास ए बी का इनवर्स जो आ गया वो ये आ गया nine minus three five minus two one zero one zero two, this is the answer. Let A equal to this matrix, then verify that adjoint of A का inverse equal to adjoint of A inverse. और यहाँ पे हमें सेकंड पार्ट में क्या करना है, ए इनवर्स का इनवर्स इक्वल टू ए। ठीक है, दोनों पार्ट आपको समझ में आ गए क्या हमने प्रूव करना है। यहाँ पे फर्स्ट पार्ट में देखते हैं सबसे पहले यहाँ पे हमें क्या चाहिए, लेफ्ट साइड और राइट साइड। यहाँ पे पहले हमें एडजॉइंट ए निकालना पड़ेगा, फिर हमें ए इनवर्स भी चाहिएगा, तो दोनों चीजें हम निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे एडजॉइंट ऑफ ए निकालते हैं। क्या निकालेंगे बच्चों, एडजॉइंट ऑफ ए। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो भी हमारे ये एलिमेंट्स दे रखे हैं इनके कोरस्पॉन्डिंग कोफैक्टर फाइंड आउट करने पड़ेंगे और उसका फिर ट्रांसपोज कर लेंगे हम, तो वो हमारे पास क्या आ जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कोफैक्टर्स को निकालते हैं एक डिफरेंट पेज पे। सबसे पहले देखो फर्स्ट एलिमेंट क्या होता है, इसका कोफैक्टर क्या होगा ए वन वन, क्या होता है माइनस वन की पावर वन प्लस वन और एम वन वन। तो क्या आ जाएगा माइनस वन की इवन पावर है तो प्लस वन हो गया ये, इंटू एम वन वन का मतलब ये कट गया ये कट गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन माइनस वन क्या हो गया फोर्टीन। तो यहाँ पे हमारा ए वन वन क्या आ गया फोर्टीन आ गया। ऐसे ही हम ए वन टू निकाल लेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस वन की पावर वन प्लस टू और यहाँ पे क्या आ जाएगा एम वन टू। यहाँ पे माइनस वन की पावर ओड है तो minus one multiply M one two का मतलब क्या है हमारी फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, तो फाइव की माइनस टू से multiply minus ten of minus one क्या हो जाएगा माइनस इलेवन। तो ये क्या आ गया मेरे पास यहाँ पे इलेवन आ गया। ऐसे ही हम ए वन थ्री निकालेंगे तो ए वन थ्री क्या आ जाएगा मेरे पास, यहाँ पे हम देखेंगे ए वन थ्री आ जाएगा मेरा माइनस फाइव आएगा। फिर हम निकालेंगे ए टू वन, A two one, A two one मेरे पास इलेवन आ जाएगा, ए टू टू मेरे पास फोर आएगा, A two three second row third column cut करेंगे तो ये माइनस थ्री आ जाएगा। फिर हम ए थ्री वन निकालेंगे तो माइनस फाइव आएगा, ए थ्री टू निकालेंगे तो मेरे पास माइनस थ्री आएगा और ए थ्री थ्री अगर निकालेंगे तो वो आएगा माइनस का वन। क्लियर है। अब हम क्या करेंगे, इनको रो और कॉलम वाइज हम रख लेते हैं अपनी वैल्यूज को। तो हमारी वैल्यूज क्या आ गई यहाँ पे फोर्टीन इलेवन माइनस फाइव, तो लिखेंगे फोर्टीन इलेवन माइनस फाइव। फिर क्या है इलेवन फोर और माइनस थ्री, फिर माइनस फाइव माइनस थ्री और माइनस वन। इसका हमें क्या करना है, ट्रांसपोज। तो क्या हो गई हमारे पास एडजॉइंट ऑफ ए, इसकी रोज को कॉलम बना लो, ये हमारी रो है तो कॉलम क्या बन जाएगी फोर्टीन इलेवन माइनस फाइव, फिर इलेवन फोर और माइनस थ्री, फिर माइनस फाइव माइनस थ्री और माइनस वन। क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। इन रोज को हमने क्या कर दिया, कॉलम वाइज यहाँ पे राइट डाउन कर दिया। तो मेरे पास एडजॉइंट ऑफ ए क्या आ गया मेरा fourteen eleven minus five, eleven four minus three, minus five minus three minus one. ठीक है, अब नेक्स्ट काम क्या करना है, हमें ए इनवर्स निकालना है। ए इनवर्स निकालने के लिए हमें डिटर्मिनेंट ए चाहिए। डिटर्मिनेंट ए कैसे निकलेगा, यहाँ पे वन इंटू ये लाइन कट गई, ये कट गई, फाइव थ्री जा fifteen minus one. Second step पे चलेंगे तो यहाँ पे माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस का टू हो जाएगा। तो ये लाइन कट गई, ये कट गई, फाइव की माइनस टू से मल्टीप्लाई माइनस का टेन माइनस वन, फिर प्लस में वन इंटू ये लाइन कट गई, ये कट गई, टू की माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू माइनस थ्री। तो यहाँ पे determinant A is equal to क्या आ गया, फिफ्टीन माइनस वन क्या हो गया, फोर्टीन की वन से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टीन, माइनस टेन की माइनस वन ये क्या हो गया माइनस इलेवन, माइनस इलेवन की टू से माइनस का ट्वेंटी टू, और यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस का फाइव। तो माइनस ट्वेंटी टू और माइनस फाइव क्या हो गया माइनस ट्वेंटी सेवन में से फोर्टीन गया तो क्या आ गया माइनस का थर्टीन। तो determinant A is equal to minus thirteen आ गया मेरे पास। क्लियर है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे ए इनवर्स निकाल लेना बच्चों। ए इनवर्स क्या होता है हमारा one by determinant A into adjoint of A. तो क्या आ गया यहाँ पे वन बाय माइनस का थर्टीन इंटू एडजॉइंट ए क्या था हमारा, ये रहा fourteen eleven minus five, eleven four minus three, minus five minus three और माइनस वन। ठीक है, अब इसको हम अंदर लेके जाएंगे तो A inverse is equal to क्या हो गया बच्चों, यहाँ पे ध्यान से देखो, माइनस का फोर्टीन बाय थर्टीन, माइनस का इलेवन बाय थर्टीन और प्लस का फाइव बाय थर्टीन। नेक्स्ट माइनस का इलेवन बाय थर्टीन, माइनस का फोर बाय थर्टीन और ये थ्री बाय थर्टीन। नेक्स्ट क्या हो जाएगा यहाँ पे फाइव बाय थर्टीन, ये हमारा थ्री बाय थर्टीन और ये क्या हो जाएगा वन बाय थर्टीन।
ये हो गया मेरे पास ए इनवर्स। I hope यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब ध्यान से देखो, जो भी हमारे पास एडजॉइंट ए आया है, ये वाली मैट्रिक्स, इसका हमें क्या करना है, इनवर्स निकालना है। अब इसका इनवर्स निकालने का मतलब क्या है बच्चों, पहले हम इसको क्या करेंगे, सोल्व आउट करेंगे डिटर्मिनेंट को, और ऐसे कुछ वैल्यू आएगी। फिर इसके कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट के कोफैक्टर का ट्रांसपोज करेंगे, उससे हमारा क्या निकलेगा, एडजॉइंट ऑफ एडजॉइंट ए, फिर हमें इनवर्स मिलेगा। पता है ना इनवर्स निकालने का कंसेप्ट, तो वही हमें यहां पे यूटिलाइज करना है। तो देखते हैं कैसे करेंगे। आप इसको क्या करो, इसको बी मैट्रिक्स मान लो कोई भी, ये मान ली हमने B matrix, B is equal to adjoint of A के इक्वल है, और क्या एलिमेंट दे रखे हैं हमें यहाँ पे, 14 11 माइनस 5। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान से समझना है। ये माइनस फाइव माइनस थ्री और माइनस वन। अब ये मान लो हमें क्या करना है, बी का इनवर्स निकालना है बच्चों। बी का इनवर्स निकालने के लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, एडजॉइंट ऑफ बी निकालना पड़ेगा। एडजॉइंट ऑफ बी का मतलब क्या है, जो भी कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स है इनके हमें क्या करने हैं, कोफैक्टर फाइंड आउट करने हैं। तो कोफैक्टर देख लेते हैं क्या आएंगे। फर्स्ट इसका कोफैक्टर निकालेंगे तो क्या होगा, ए वन वन, मतलब माइनस वन की power one plus one into M one one. तो यहाँ पे प्लस वन हो गया इंटू एम वन का वन का मतलब ये कट गया, ये कट गया, माइनस फोर की वन से फोर की माइनस वन से मल्टीप्लाई माइनस फोर और ऑफ प्लस नाइन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस फोर ऑफ ये प्लस का नाइन है तो माइनस नाइन हो जाएगा, माइनस थर्टीन, और ये आ गया मेरे पास माइनस थर्टीन आ गया ए वन वन। ऐसे ही ए वन टू निकालेंगे फर्स्ट रो सेकंड कॉलम का, तो माइनस वन की power one plus two M one two, तो यहाँ पे माइनस वन हो जाएगा मल्टीप्लाई में। एम वन टू का मतलब क्या है, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम कट गई, इलेवन की माइनस वन से multiply minus eleven, minus five की माइनस थ्री से करेंगे प्लस का फिफ्टीन हो गया, तो वैसे साइन माइनस का होता है तो माइनस फिफ्टीन, फिफ्टीन और इलेवन कितना हो गया बच्चों हमारा माइनस का ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स और माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो गया प्लस का ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, ऐसे ही हम बारी बारी क्या करेंगे, सारे के सारे कोफैक्टर्स फाइंड आउट कर लेते हैं। ए वन थ्री क्या आ जाएगा मेरा यहाँ पे माइनस थर्टीन आ जाएगा, फिर ए टू वन मेरा आएगा twenty six, A two two क्या आ जाएगा मेरा, ये आ जाएगा माइनस का थर्टी नाइन, और फिर ए टू थ्री क्या आ जाएगा मेरा माइनस का थर्टीन, फिर ए थ्री वन ये भी माइनस का थर्टीन आएगा, ए थ्री टू ये भी माइनस का थर्टीन आएगा, और ए थ्री थ्री क्या आ जाएगा मेरा, ये आ जाएगा मेरा सिक्सटी फाइव, तो माइनस का सिक्सटी फाइव आ गई सारे के सारे एलिमेंट्स। तो एडजॉइंट ऑफ बी क्या आ जाएगा मेरा यहाँ पे, एलिमेंट्स क्या है माइनस का थर्टीन, ट्वेंटी सिक्स और फिर माइनस थर्टीन, फिर क्या है ट्वेंटी सिक्स माइनस का थर्टी नाइन माइनस का थर्टीन, फिर माइनस थर्टीन माइनस थर्टीन और माइनस का सिक्सटी फाइव, इसका ट्रांसपोज। ठीक है बच्चों, अब देखो यहां पे एडजॉइंट ऑफ बी क्या आ गया मेरा, एडजॉइंट ऑफ बी आ गया मेरा, इसकी रो की कॉलम बना लो, माइनस का थर्टीन ट्वेंटी सिक्स माइनस थर्टीन, फिर ट्वेंटी सिक्स माइनस का थर्टी नाइन माइनस का थर्टीन, फिर माइनस थर्टीन माइनस थर्टीन और माइनस का सिक्सटी फाइव। ये आ गया मेरे पास एडजॉइंट ऑफ बी। अब हमें क्या करना है, इसका इनवर्स निकालना है। देखो यहाँ पे एडजॉइंट ऑफ ए का इनवर्स निकालना था हमें, इसका इनवर्स निकालना है। एडजॉइंट ए को तो हमने बी मान लिया, तो मतलब बी इनवर्स। तो यहाँ पे B inverse is equal to क्या हो जाएगा, one by determinant of B into adjoint of B. ठीक है, तो डिटर्मिनेंट ऑफ बी क्या होगा, इस बी मैट्रिक्स को सोल्व आउट करो। इसको सोल्व आउट करते हैं, देखते हैं क्या आता है। पता है आपको कैसे सोल्व आउट करते हैं, तो यहाँ पे डिटर्मिनेंट बी को सोल्व आउट करोगे तो वो 169 आ जाएगा। ठीक है, सिंपली मैंने रफ साइड सोल्व कर लिया था इसलिए मैंने यहाँ पे डायरेक्टली लिख दिया। तो B inverse is equal to क्या हो गया, वन बाय वन सिक्सटी नाइन, और एडजॉइंट बी कितना है हमारा यहाँ पे, ये है हमारा यहाँ पे ये रहा माइनस का थर्टीन ट्वेंटी सिक्स माइनस थर्टीन, ये ट्वेंटी सिक्स माइनस का thirty nine minus thirteen minus thirteen minus thirteen और माइनस का सिक्सटी फाइव। इस बी इनवर्स का मतलब क्या है, बी किसको माना था आपने, एडजॉइंट ए को, तो ये क्या निकला हमारे पास, एडजॉइंट ए का इनवर्स आपने यहां पे फाइंड आउट कर लिया, वो ये आ गया हमारे पास। क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, इतना समझ में आ गया होगा। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे एडजॉइंट ऑफ ए इनवर्स निकालना है। जो आपने ये ए इनवर्स निकाला था ना बच्चों, इसका एडजॉइंट और निकालना है। एडजॉइंट मतलब इसके सभी कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स के कोफैक्टर निकालने हैं। अब आपको देख लेते हैं, इसका जो फर्स्ट एलिमेंट है इसका कोफैक्टर क्या होगा, ए वन वन। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस वन की power one plus one into M one one होता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये plus one multiply M one one का मतलब क्या है, ये कट गया, ये कट गया। वन बाय थर्टीन की माइनस के फोर बाय थर्टीन से मल्टीप्लाई क्या हो जाएगी, माइनस का फोर बाय थर्टीन, थर्टीन जा क्या होता है वन सिक्सटी नाइन, और यहाँ पे थ्री थ्री की क्या हो जाएगी माइनस में nine by one sixty nine. Clear है। तो यहाँ पे देखो क्या आ गया, वन की मल्टीप्लाई होगी तो यहाँ पे क्या आ गया वन सिक्सटी नाइन, ऊपर क्या हो गया माइनस का थर्टीन, तो माइनस का थर्टीन बाय वन सिक्सटी नाइन आ गया हमारे पास ए वन वन। ऐसे ही हम क्या निकालेंगे, ए वन टू निकालेंगे। कैसे निकलेगा, माइनस वन की पावर वन प्लस टू और एम वन टू। तो ये क्या हो गया minus one multiply M one two का मतलब क्या है बच्चों, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम कट गई, वन बाय थर्टीन की माइनस के इलेवन बाय थर्टीन से मल्टीप्लाई होगी तो माइनस का इलेवन बाय थर्टीन और माइनस में फाइव थ्री जा फिफ्टीन बाय थर्टीन, ये हो गया हमारे पास। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो तो क्या आ गया माइनस वन मल्टीप्लाई, ये क्या आ जाएगा मेरा माइनस का twenty six by thirteen, thirteen thirteen की एलसीएम लेके क्या करेंगे हम यहाँ पे एलसी मल्टीप्लाई होके क्या आ जाएगा वन सिक्सटी नाइन, तो ये आ गया मेरे पास twenty six by one sixty nine आ गया हमारे पास ए वन टू भी। ऐसे ही हम कोरस्पॉन्डिंग क्या करते जाएंगे, सारे के सारे अपने कोफैक्टर्स निकालेंगे। ये ए वन टू आ गया, ऐसे ही ए वन थ्री निकाल लेंगे।
वो क्या आ जाएगा मेरा माइनस का thirteen by one sixty nine आ जाएगा। फिर ए टू वन निकाल लेंगे, ए टू वन क्या आएगा मेरा twenty six by one sixty nine आएगा। फिर ए टू टू निकाल लेंगे, वो आ जाएगा माइनस का thirty nine by one sixty nine. आप यहां से भी लिख सकते हो, इक्वली आएगा हमारा क्लियर। फिर ए टू थ्री निकाल लेंगे, वो माइनस का thirteen by one sixty nine आएगा। ऐसे ही हम सारी की सारी वैल्यू निकाल लेंगे अपनी। ए थ्री वन वो माइनस का thirteen by one sixty nine, A three two वो माइनस का thirteen by one sixty nine आएगा, और ए थ्री थ्री जो आएगा मेरा वो क्या आएगा माइनस का thirteen by O sixty five by one sixty nine. अब सभी में देखो वन सिक्सटी नाइन आया हुआ है डिनोमिनेटर में, तो वन सिक्सटी नाइन कॉमन आ जाएगा बच्चों, one by one sixty nine, और अंदर क्या बच जाएंगे कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट, माइनस का थर्टीन ट्वेंटी सिक्स माइनस थर्टीन, देखो यही बचेंगे, माइनस का thirteen twenty six minus thirteen, ये twenty six minus thirty nine thirteen, फिर minus thirteen minus thirteen minus sixty five. तो ये दोनों क्या आ जाएंगी हमारे पास यहाँ पे इक्वल आ जाएंगे। Adjoint A inverse is equal to क्या हो जाएगा हमारा एडजॉइंट ऑफ ए इनवर्स। ये आपने निकाल के दिखाना है यहां से, मैंने आपको बता दिया है। I hope समझ में आ गया है कुछ आपको। मेन चीज आपको ध्यान रखनी है, इनवर्स कैसे निकलता है, एडजॉइंट कैसे निकलता है, वो अपना यहाँ पे फॉर्मूला यूज करना है, कंसेप्ट यूज करना है। नेक्स्ट देखते हैं इसका सेकंड पार्ट क्या है। ए इनवर्स का inverse equal to A prove करना है हमें। सेकंड पार्ट है हमारे पास, बिल्कुल इजी है। ए इनवर्स का इनवर्स निकालना है और वो हमारा मैट्रिक्स ए के इक्वल आना चाहिए। अभी आपने ए इनवर्स निकालना था, ए इनवर्स क्या आया था माइनस का one by thirteen into fourteen eleven minus five eleven four minus three minus five minus three और माइनस वन। ये आया था या नहीं आया था ए इनवर्स। अब हमें क्या करना है, इसका फिर इनवर्स निकालना है। तो अब इसको क्या करो, कोई अनदर मैट्रिक्स मान लो, आप बी मान लो, मतलब एक काम रह गया आपको, बी का इनवर्स निकालना है। अब मेन काम ये है, ठीक है, वही हमारा ए इनवर्स का इनवर्स होगा। तो बी इनवर्स कैसे निकलेगा, सबसे पहले हमें क्या करना है, इसका एडजॉइंट निकालना है। तो एडजॉइंट ऑफ बी निकाल लो, क्या होगा एडजॉइंट ऑफ बी, वो भी हमने फाइंड आउट किया था। क्या था हमारे पास, ये रहा, ये एडजॉइंट ऑफ बी था हमारा। अब इस एडजॉइंट ऑफ बी में से देखो सभी थर्टीन के मल्टीपल है, तो थर्टीन मैं यहाँ पे वन बाय थर्टीन बाहर ले सकता हूं, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे एडजॉइंट ऑफ बी बन जाएगा मेरा वन बाय थर्टीन बाहर ले लिया, अंदर क्या बच गए minus one two minus one, फिर two minus three minus one और माइनस वन माइनस वन, और यहाँ पे क्या था सिक्सटी फाइव, तो ये क्या आ जाएगा मेरा माइनस का फाइव। एडजॉइंट बी आ गया मेरे पास, ये भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब हमें क्या करना है, यहां पे हमें निकालना है ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट, मतलब जो हमारे पास मैट्रिक्स थी ए इनवर्स की, उसका हमें क्या निकालना है बच्चों, डिटर्मिनेंट सोल्व आउट करना है। माइनस का वन बाय थर्टीन है, अंदर इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये आ जाएगा मेरा वन, तो ये कितना आ गया मेरा ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट माइनस का वन बाय ये वन अपॉन में आएगा, वन अपॉन माइनस का one by thirteen into one, तो ये क्या आ गया मेरे पास यहाँ पे ऊपर जाएगा तो माइनस का थर्टीन आ जाएगा ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट। इसको सोल्व आउट किया है बस, ठीक है, माइनस थर्टीन आ गया। अब देखो ए इनवर्स का इनवर्स किसके इक्वल होगा, वन बाय ए इनवर्स का determinant into adjoint of A inverse. तो देख लो क्या आ गया यहाँ पे, one by minus thirteen into A inverse कितना था हमारा, ये वाला, एडजॉइंट ऑफ ए इनवर्स क्या निकला था, ये वाला, क्योंकि बी मानना था ना हमने, तो ये क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये वन बाय थर्टीन ऊपर रहेगा और minus one two minus one two minus three minus one minus one minus one minus five, इससे ये कट गया, माइनस बच गया यहाँ पे, माइनस को अंदर लेके जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारा बच्चों, ये प्लस का one minus two plus one, ये minus two plus three one, ये वन वन फाइव। और ये ध्यान से देखो हमारा ए मैट्रिक्स के इक्वल ही तो है, तो इज इक्वल टू किसके आ गया, ए के, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, ए इनवर्स का inverse is equal to A के हमने प्रूव कर दिया। इवेल्युएट दिस डिटर्मिनेंट, हमें इस डिटर्मिनेंट को इवेल्युएट करना है, तो किस तरीके से करेंगे चलिए देखते हैं। ध्यान से देखो, सबसे पहले हम क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट को ए से एज्यूम कर लेते हैं और इसके कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को राइट डाउन करते हैं। X y x plus y, यहाँ पे वाई एक्स प्लस वाई और एक्स, और यहाँ पे एक्स प्लस वाई एक्स और वाई। अब देखो इस डिटर्मिनेंट में जो भी सारे एलिमेंट हैं इस कॉलम के अलोंग देख लो या रो के अलोंग देख लो, सेम ही एलिमेंट्स हैं। तो सिंपल सा ऑपरेशन लगा देंगे हम कॉलम वन पे C one plus C two plus C three, तीनों कॉलम्स को आपस में सी वन पे ऐड कर लेते हैं। तो हमारे पास यहाँ क्या आ जाएगा, डेल्टा इक्वल टू, यहाँ पे x में y ऐड किया, प्लस में x किया, प्लस में y किया, तो क्या हो गया बच्चों टू एक्स प्लस में टू वाई, बाकी कॉलम हमारी सेम रहेंगी। यहाँ पे इसमें ऐड करेंगे इन दोनों को तो ये भी क्या हो जाएगा two x plus two y, इसमें इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये भी क्या हो जाएगा two x plus two y. और सेकंड और थर्ड कॉलम क्या रहेगी हमारी सेम, ये y, ये x प्लस वाई और ये x, और ये x प्लस वाई, x और y। क्लियर। अब देखो ये इसमें भी है, इसमें भी, इसमें भी, तो तीनों से कॉमन आ सकता है। तो हमारा क्या हो जाएगा delta equal to two x plus two y, हमने क्या ले लिया बच्चों कॉमन, अंदर क्या हो गया वन वन वन, और यहाँ पे y x plus y x, और यहाँ पे x प्लस वाई एक्स और y, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको पता है देखो सिंपल काम है, जहां पे भी आपको थ्री वन मिल जाए, कॉलम में मिल जाए, रो में मिल जाए, तो हम क्या करते हैं उसको इवेल्युएट करने के लिए किसी टू को हम क्या कर लेंगे, जीरो कर लेंगे। और सिंपल सा ऑपरेशन होता है, मैंने आपको बता रखा है, जब तीन हमारे क्या आ जाए कॉलम में वन आ जाए तो ऑपरेशन लगा दो R two goes to R two minus R one और R three goes to R three minus R one. R one और are to, are to और आर थ्री रो में से आर वन को सब्ट्रैक्ट कर लो, तो देखो क्या बन गया delta is equal to two x plus two y, आर वन रो तो हमारी सेम रहेगी one y x plus y. R two पे ऑपरेशन लगाना है, are to में से आर वन को सब्ट्रैक्ट करके लिखते जाओ, वन माइनस वन क्या हो जाएगा zero, x plus y minus y करेंगे तो x, x minus x minus y करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरा माइनस का वाई आ जाएगा। अब इसमें से देखो वन माइनस वन करेंगे ये जीरो, एक्स माइनस वाई करेंगे तो यहां पे क्या आ गया एक्स माइनस वाई, और y minus x minus y करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरा माइनस का एक्स आ जाएगा। अब इसको देखो इवेल्युएट करना कितना इजी है। Delta is equal to two x plus two y into यहां पे वन इंटू ये लाइन कट गई ये कट गई, माइनस एक्स की एक्स से मल्टीप्लाई माइनस का एक्स स्क्वायर, माइनस वाई की इससे करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और वाई की एक्स से करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा ये प्लस का एक्स वाई और माइनस का वाई स्क्वायर। क्लियर है? देखो आगे क्या है, डेल्टा is equal to यहां से टू कॉमन आ गया, अंदर क्या हो गया एक्स प्लस वाई, और यहां पे क्या आ गया मेरे पास माइनस का एक्स स्क्वायर और माइनस का एक्स वाई और माइनस का वाई स्क्वायर। ये टर्म आ गई या नहीं आ गई? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्लियर है। अब यहां पे और क्या बन सकता है, अगर मैं यहां से ये देखो ये प्लस का आएगा, यहां से अगर मैं माइनस कॉमन ले लूं तो क्या बच गया माइनस का two into x plus y into यहां से माइनस बाहर जा चुका तो एक्स स्क्वायर, ये माइनस का एक्स वाई और प्लस का वाई स्क्वायर हो जाएगा या नहीं। और ये देखो मेरा फॉर्मूला बन गया यहाँ पे, तो डेल्टा इज इक्वल टू क्या आ गया माइनस का टू इंटू एक्स की थ्री माइनस वाई की थ्री का ये फॉर्मूला हो गया। तो ये आ गया मेरे पास आंसर। इवेल्युएट this determinant. अब क्वेश्चन नंबर नाइन जैसा था ना, उसके मिड में ऐसा पार्ट बना था हमारा, वही हमें यहां पे सोल्व आउट करने के लिए दे रखा है। तो कैसे करेंगे, सिंपल काम है। सबसे पहले क्या करेंगे, इसको ए से एज्यूम कर लेते हैं डिटर्मिनेंट को। क्या क्या एलिमेंट है, one one one, x, x plus y और एक्स, और ये क्या है वाई, वाई और एक्स प्लस वाई। क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो हम कोई भी डिटर्मिनेंट सोल्व आउट करते हैं, इवेल्युएट करते हैं, तो हमारा मेन मोटिव क्या होता है बच्चों, कि कोई ना कोई एक रो या कोई ना कोई एक कॉलम में ट्रिपल वन मिल जाए हमें, तो हम इजीली इवेल्युएट कर लेते हैं। सिंपल से दो ऑपरेशन होते हैं हमारे, वो लगा के हम क्या कर लेंगे, कोरस्पॉन्डिंग दो वैल्यू को जीरो बना लेते हैं। क्या ऑपरेशन होते हैं वही लगाएंगे, R two goes to R two minus R one और R three goes to R three minus R one. ये हमारा एवरग्रीन फॉर्मूला है जब हमारे ट्रिपल वन बन जाए तो कॉलम में। तो क्या बनेगा हमारे पास यहां पे delta equal to, first row हमारी सेम रहेगी one x y, R two पे ऑपरेशन लगाना है सेकंड वाली पे, are to में से आर वन सब्ट्रैक्ट करो, वन माइनस वन करेंगे तो जीरो, एक्स प्लस वाई में से एक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वाई, वाई में से वाई गया तो जीरो। क्लियर। आगे आ जाओ, आर थ्री में से आर वन सब्ट्रैक्ट करना है, वन माइनस वन क्या हो जाएगा जीरो, एक्स माइनस एक्स क्या हो जाएगा जीरो, और x plus y minus y करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा एक्स।
ठीक है, अब देखो इसको इवेल्युएट करो तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन इंटू इसके अलोंग एक्सपेंड करेंगे, x की y से मल्टीप्लाई एक्स वाई, जीरो की जीरो से मल्टीप्लाई माइनस का जीरो। अब एक्स वाई की वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ गया, एक्स वाई, बस ये आ गया हमारे पास। तो डेल्टा इज इक्वल टू क्या आ गया, X Y is the answer. ये सॉल्यूशन हो गया इस क्वेश्चन का। हमें एक डिटर्मिनेंट दे रखा है, उसको हमें इस राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव करना है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या करो बच्चों, जो भी हमें डिटर्मिनेंट दे रखा है ना उसको आप डेल्टा या ए के इक्वल मान लो इस तरीके से। और हमें क्या दे रखा है यहाँ पे, alpha, alpha square, beta plus gamma. ये ध्यान से बनाना है, अल्फा और गामा कंफ्यूज हो जाते हो कई बार। ये बीटा, ये बीटा स्क्वायर, ये गामा प्लस अल्फा, और ये गामा, गामा स्क्वायर, और ये अल्फा प्लस बीटा। अब बच्चों के माइंड में आता है कि सर हम क्या करें, कौन सी स्टेप से चले। तो आपको इन इस तरीके के क्वेश्चन में क्या करना होता है, अपनी राइट साइड वाली जो टर्म है उस पर नजर डालो बच्चों। यहाँ पे देखो मुझे alpha plus beta plus gamma दिख रहा है, तो कैसे बने मेरे पास alpha plus beta plus gamma. देखो यहाँ पे बीटा प्लस गामा है, अल्फा नहीं है, तो इस वाले को ऐड कर लूं। यहाँ पे गामा और अल्फा है, बीटा नहीं है, तो बीटा को ऐड कर लूं, इसमें हम गामा को ऐड कर लें। तो बिल्कुल सिंपल सा ऑपरेशन बन गया। कौन सी कॉलम है, सी थ्री। सी थ्री कॉलम में मैं सी वन को ऐड कर लूं, बस बस बनाओ, देखो क्या बन गया हमारा। यहाँ पे कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड रहेंगी सेम, अल्फा बीटा गामा, यहाँ पे रहेगा alpha square beta square gamma square, और ये क्या बन गया हमारा यहाँ पे alpha plus beta plus gamma. इसमें ऐड करेंगे तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये भी alpha plus beta plus gamma, और ये भी क्या हो जाएगा alpha plus beta plus gamma. Clear है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बर्ड्स की आवाज आ रही होगी, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो सकता है क्योंकि विलेज में रहता हूं और बहुत सारे बर्ड्स रहते हैं मेरे पास, आसपास रहते हैं, यहाँ पे ट्रीज बहुत ज्यादा हैं, तो थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना बस। अब यहाँ पे देखो बच्चों, alpha plus beta plus gamma common आ रहा है हमारा यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे alpha plus beta plus gamma हम बाहर निकाल लेते हैं। अंदर क्या बच गया यहाँ पे, अल्फा बीटा गामा, यहाँ पे alpha square beta square gamma square, और यहाँ पे हमारा क्या बचेगा वन वन वन। अब जहां पे भी आपको वन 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 वाली कॉलम मिल जाती है तो आप बहुत ही खुश हो जाते हैं, क्योंकि सिंपल सा ऑपरेशन रह गया है और उससे हम सोल्व आउट कर लेंगे। क्या ऑपरेशन लगता है अब, R two goes to R two minus R one और R three goes to R three minus R one. तो देख लेते हैं क्या बन गया, delta equal to alpha plus beta plus gamma into, यहां पे देखो हमारी जो फर्स्ट वाली रो है वो रहेगी सेम, अल्फा अल्फा स्क्वायर और वन। सेकंड वाले पे आ जाओ, इसमें से फर्स्ट वाली सब्ट्रैक्ट करनी, तो ये क्या बन जाएगा हमारा बीटा माइनस अल्फा, फिर क्या बन जाएगा beta square minus alpha square, फिर क्या बन जाएगा वन माइनस वन जीरो बन जाएगा। यहां पे आ जाओ, गामा माइनस अल्फा, यहाँ पे gamma square minus alpha square और वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो। क्लियर हो गई बात, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे वन के अलोंग एक्सपेंड कर देना है अपनी इसको। तो देखते हैं क्या आएगा हमारा यहाँ पे, delta equal to alpha plus beta plus gamma into में, अब यहां पे वन के अलोंग एक्सपेंड करेंगे, ये कट गया, ये कट गया, इसकी इससे मल्टीप्लाई, इसकी इससे मल्टीप्लाई, यही होने वाला है। या फिर हम इसको और थोड़ा सा सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं, यहाँ पे इस तरीके से भी कर सकते हो, वन के अलोंग एक्सपेंड करके, ये कट गया, ये कट गया, इसकी इसकी माइनस में इसकी इसकी, थोड़ा सा और इजी मेथड हो जाएगा, कैलकुलेशन इजी हो जाएगी। यहाँ पे देखो बीटा माइनस अल्फा इसमें भी है, इसमें भी है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे बीटा माइनस अल्फा भी को भी कॉमन निकाल लेते हैं और यहाँ पे गामा माइनस अल्फा को भी कॉमन निकाल लेते हैं। तो क्या बन गया ऊपर, अल्फा अल्फा स्क्वायर और वन, यहां से बीटा माइनस अल्फा गया वन, यहां पे क्या हो जाएगा बीटा प्लस अल्फा, क्योंकि क्या होता है B square minus A square minus B square, beta minus alpha beta plus alpha, तो बीटा प्लस अल्फा बच गया, यहाँ पे जीरो ही रहेगा, यहाँ पे वन और यहाँ पे क्या रहेगा हमारा गामा प्लस अल्फा और ये जीरो। अब एक्सपेंड करोगे बिल्कुल सिंपल हो जाएगा। देखो क्या आया, डेल्टा इक्वल टू, ये क्या आ गया मेरे पास alpha plus beta plus gamma, और ये क्या हो गया बीटा माइनस अल्फा और गामा माइनस अल्फा। अब इसके अलोंग एक्सपेंड करेंगे, ये कट गया, ये कट गया, तो क्या आ गया यहाँ पे इसकी इससे multiply gamma plus alpha minus में बीटा माइनस अल्फा, अल्फा से अल्फा गया, तो क्या आया यहाँ पे delta is equal to alpha plus beta plus gamma और यहाँ पे बीटा माइनस अल्फा और गामा माइनस अल्फा और ये गामा माइनस बीटा, ठीक है। अब ध्यान से देखना है आपको बच्चों, क्या है जो हमारे पास राइट हैंड साइड टर्म थी, यहां पे बीटा माइनस गामा है, यहां पे हमारे पास आया है गामा माइनस बीटा, तो एक तो यहां पे गड़बड़ है, और बाकी यहां पे गामा माइनस अल्फा था, गामा माइनस अल्फा हमारे पास है, यहां अल्फा माइनस बीटा था, यहां बीटा माइनस अल्फा है। तो हम क्या करेंगे, इस टर्म में से और इस टर्म में से माइनस माइनस कॉमन निकालेंगे, तो डेल्टा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहां से माइनस कॉमन लेंगे और एक यहां से माइनस कॉमन लेंगे, दो माइनस कॉमन आ गए, अंदर क्या बच गया alpha plus beta plus gamma, यहां से माइनस कॉमन लिया था ये उल्टा हो जाएगा, अल्फा माइनस बीटा हो गया, ये अल्फा माइनस गामा था और ये क्या हो जाएगा बीटा माइनस गामा, और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा बच्चों प्लस हो जाएगा। तो आ गया ना left hand side is equal to right hand side. ये चीज हमने प्रूव करनी थी, हैंस प्रूव्ड हो गया। हमें यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड एक डिटर्मिनेंट दे रखा है, उसको राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव करना है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले मानते हैं हम इसको डेल्टा इक्वल टू, क्या डिटर्मिनेंट है हमारा एक्स वाई जेड, फिर क्या है x square y square z square, फिर one plus p x cube one plus P Y cube और one plus P Z cube. ये हो गया हमारा डिटर्मिनेंट। अब बच्चों सबसे पहले ध्यान में देखो, एक चीज आ रही है मेरे यहाँ पे, जो ये कॉलम है इसमें कुछ एडिशन करके दे रखा है, तो क्यों ना मैं इसको सेपरेट कर लूं। सेपरेट बोले तो किस तरीके से हम कर सकते हैं, यहाँ पे एक्स वाई जेड, ये प्रॉपर्टी पड़ी थी मैट्रिक्स में हमने, X square Y square Z square, यहाँ पे क्या रह जाएगा हमारा वन वन वन, ये डिटर्मिनेंट है, ठीक है, मैट्रिक्स मत बनाना, और बीच में साइन किसका है, प्लस का, तो यहां पे क्या बन जाएगा हमारे पास दूसरा determinant X Y Z x square Y square Z square, और यहां पे क्या बच जाएगा P X cube P Y cube P Z cube. इतनी बात क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब ध्यान से देखो, इसको रखो एज it is अभी, X Y Z x square Y square Z square, यहां पे वन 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 प्लस में इस वाली रो में देखो बच्चों, एक्स इसमें भी है, इसमें भी, इसमें भी, एक्स कॉमन आ सकता है एक तो, यहां से वाई कॉमन आ सकता है, यहां से जेड कॉमन आ सकता है, तो एक्स वाई जेड कॉमन ले लिया। और इस वाली कॉलम में मुझे पी भी नजर आ रहा है तो पी भी बाहर ले सकता हूं मैं, तो P X Y Z common आ गया या नहीं आ गया। और हमें दिख भी रहा है राइट साइड, हमें पी एक्स वाई जेड इकट्ठा भी चाहिएगा, तो हमारा यहां से क्या किया, फर्स्ट रो से एक्स कॉमन, सेकंड से वाई कॉमन, इससे जेड कॉमन, और इस वाली कॉलम से पी कॉमन, तो पी एक्स वाई जेड बाहर आ गया। अब यहां पे ध्यान से देखो, यहां से एक्स गया था तो वन बच गया, यहां पे एक्स गया था तो एक्स बच गया, यहां पे हमारा एक्स भी चला गया और पी भी चला गया तो एक्स स्क्वायर बच गया, यहां पे हमारा वन वाई वाई स्क्वायर बच गया, यहां पे वन जेड जेड स्क्वायर बच गया। इतनी बात समझ में आ गई या नहीं आ गई? अब आप ध्यान से देखो बच्चों, इस डिटर्मिनेंट और इस डिटर्मिनेंट में थोड़ा सा अंतर है, इसकी कॉलम आगे पीछे है। अगर मैं इसको और इनको आपस में क्या कर दूं, इंटरचेंज कर दूं, तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा हमारी डिटर्मिनेंट के ऊपर। अगर मैं देखो इसको और इसको इंटरचेंज करता हूं तो माइनस लेना पड़ेगा मुझे बाहर, फिर हम इसको और इसको चेंज करेंगे तो माइनस एक और बाहर लेना पड़ेगा। देखो इसको मैं थोड़ा सा दूसरे पेज पे समझाता हूं आपको। ये हमारी कॉलम कौन सी है, सी थ्री, ये है सी वन। अगर मैं सी वन और सी थ्री को एक्सचेंज करता हूं तो क्या करना पड़ेगा मुझे, माइनस बाहर लेना पड़ेगा। पता है आपको, एक्सचेंज करते हैं तो माइनस बाहर आएगा। तो यहां पे क्या हो जाएगा मेरा वन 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 आ गया, यहां पे x square Y square Z square आ गया, और यहां पे क्या आ जाएगा एक्स वाई जेड। अब भी हमारी ये और ये सेम नहीं हुई, तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, सी टू और सी थ्री को एक्सचेंज करना पड़ेगा, इसको और इसको। तो फिर एक माइनस बाहर आएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो अंदर क्या बच गया वन वन वन, और यहां पे एक्स वाई जेड, और यहां पे क्या आ जाएगा X square Y square Z square. इतनी बात समझ में आ गई या नहीं आ गई? बन गई ना सेम एज इट इज। तो हम क्या करेंगे, यहां पे हम दो यहां पे इंटरचेंज करेंगे, एक तो सी वन की सी थ्री से फिर हम क्या करेंगे, सी टू को सी थ्री से एक्सचेंज, तो हमारा डिटर्मिनेंट क्या बन जाएगा, ये वाला वन वन वन, और यहां पे क्या आ जाएगा मेरा एक्स वाई जेड, और ये बन जाएगा x square y square z square, फिर प्लस में पी एक्स वाई जेड, और ये भी क्या आ जाएगा one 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 x y z x square y square z square. कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इन दोनों डिटर्मिनेंट्स में से ये डिटर्मिनेंट कॉमन आ रहा है तो कॉमन ले लेंगे। यहां पे क्या बच जाएगा मेरा, ये आ गया one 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 x y z x square y square z square, ये कॉमन ले लिया हमने। तो यहां पे देखो क्या बचा, यहां पे ये कॉमन आ गया था तो वन बच गया, इसमें से क्या बच गया one plus p x y z. ठीक है, अब सिंपल सा काम रह गया बस। क्या काम रह गया बच्चों, देखो तीन वन मिल गए हमें, तो एक है वो ऑपरेशन बनता है हमारा, क्या बनेगा R two goes to R two minus R one और R three goes to R three minus R one. तो बना दो, यहां पे क्या बन गया देखो, ये फर्स्ट वाली रो सेम रहेगी वन एक्स एक्स स्क्वायर, इसमें वन माइनस वन क्या हो जाएगा जीरो, यहां पे वाई माइनस एक्स हो जाएगा, तो यहां पे क्या लिखेंगे हम वाई माइनस एक्स, यहां पे y square minus x square, फिर वन माइनस वन क्या हो गया जीरो, यहां पे क्या लिखेंगे जेड माइनस एक्स, और यहां पे क्या आ जाएगा z square minus x square, और इंटू में क्या आ जाएगा one plus p x y z. Clear है, इसको नेक्स्ट पेज पे सोल्व आउट करते हैं। ये आ गया मेरे पास। अब देखो इसको कैसे करेंगे, ये one plus p x y z into में, यहां पे देखो y minus x इसमें भी है इसमें भी है, तो y minus x common ले लिया, यहां से z minus x भी कॉमन आ सकता है मेरा, तो क्या बच गया अंदर वन एक्स एक्स स्क्वायर, यहां पे जीरो ये वन, यहां पे क्या बच जाएगा y plus x, यहां पे जीरो, यहां पे क्या बच जाएगा मेरा, ये आ जाएगा वन, और यहां पे z plus x. अब इसको क्या कर सकते हो आप, एक्सपेंड बहुत इजीली कर सकते हो। तो एक्सपेंड करेंगे तो क्या आ गया बच्चों, one plus p x y z into में y minus x z minus x into one into, ये लाइन कट गई ये कट गई, z plus x की वन से multiply z plus x minus में y minus x, तो क्या आया यहां पे one plus p x y z into, ध्यान से देखो राइट साइड, यहां पे हमें क्या चाहिए x माइनस वाई, यहां आया हुआ है y minus x तो माइनस कॉमन, यहां पे z minus x है, z minus x ही चाहिए था, ठीक है भाई ये तो हमारे पास ठीक है, ये क्या बन गया x minus Y बन गया, और ये मेरा क्या बन गया यहाँ पे z minus x. अंदर देख लेते हैं क्या बनेगा, x से x cancel हो गया, यहां पे क्या बन रहा है z minus Y बन रहा है बच्चों, क्या बन रहा है z minus Y, हमें चाहिए y minus Z, तो एक माइनस यहां से कॉमन ले लेंगे, माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, तो यहां पे क्या हो जाएगा ये y minus Z, और ये क्या आ गया हमारा left hand side is equal to right hand side के।
क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको एक और चीज बताता हूं, अगर आपको यहां से ये माइनस कॉमन लेने में प्रॉब्लम हो ना, तो यहीं पे क्या करो, ये जो हमने बनाया था y माइनस एक्स बनाया था, हमने तो x माइनस वाई बनाना था, तो क्या करो यहां पे R1 में से R2 सब्ट्रैक्ट कर लो, और y माइनस जेड बनाना था तो R2 में से R3 सब्ट्रैक्ट कर लो। ये ऑपरेशन भी लगा के आप कर सकते हो। R1 goes to R1 minus R2 और R2 goes to R2 minus R3, ये ऑपरेशन लगा के करोगे तब भी आंसर आ जाएगा। हमें ये डिटर्मिनेंट दे रखा है, इसको राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव करना है, तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको डेल्टा एज्यूम करते हैं और हमें क्या दे रखा है यहाँ पे three A minus A plus B minus A plus C, ये माइनस बी प्लस ए है, ये थ्री बी है, ये माइनस बी प्लस सी है, फिर माइनस का सी प्लस ए है, माइनस सी प्लस बी है और थ्री सी है। राइट हैंड साइड पे नजर डालो, आपको क्या नजर आ रहा है, A plus B plus C नजर आ रहा है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, कॉलम्स को ऐड करना पड़ेगा। तो क्या करेंगे हम, C one goes to C one plus C two plus C three कर दो। तो क्या बन गया हमारा, यहां पे ध्यान से देखो, इसमें अगर मैं इन दोनों को ऐड करता हूं, माइनस ए माइनस ए क्या हो गया, माइनस का टू ए, थ्री ए में से माइनस टू ए गया, ए बच गया, और बी प्लस सी हमारा साथ में, और बाकी कॉलम क्या रहेंगे हमारी same, minus A plus B minus A plus C. यहां पे भी क्या हो जाएगा हमारा A plus B plus C, और यहां पे भी A plus B plus C. यहां पे थ्री बी माइनस का सी प्लस बी, ये माइनस का बी प्लस सी और थ्री सी। कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, बिल्कुल सिंपल सा काम किया है हमने। उसके बाद क्या करेंगे हम, A plus B plus C इसमें से भी कॉमन, इसमें से भी, इसमें से भी निकाल लो भाई बाहर। तो क्या आ गया हमारे पास, delta equal to A plus B plus C आ गया हमारा कॉमन, अंदर क्या बच गया वन वन वन, ये माइनस ए प्लस बी, ये थ्री बी, ये माइनस का सी प्लस बी, यहाँ पे minus A plus C minus का बी प्लस सी और थ्री सी। क्लियर, ठीक है। अब क्या करें हम, सिंपल सा काम है, किसी दो, दो को हम क्या करेंगे यहाँ पे जीरो बनाएंगे। क्या ऑपरेशन लगाएंगे हम, अपना evergreen operation, R two goes to R two minus R one कर दो, और आर थ्री रो पे क्या लगाएंगे हम, R three minus R one कर लो। तो डेल्टा इक्वल टू क्या हो गया बच्चों, ध्यान से देखो, फर्स्ट वाली रो एज इट इज रहेगी हमारी, तो यहाँ पे a plus B plus C को मत भूल जाना, कई बार बच्चे भूल जाते हैं इसको। तो यहाँ पे क्या हो गया हमारा, फर्स्ट वाली row same one minus A plus B minus A plus C, यहाँ पे वन माइनस वन करेंगे जीरो, थ्री बी में से माइनस ए प्लस बी करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरा ए प्लस टू बी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरा ये ए माइनस बी आ जाएगा। फिर ये जीरो, ये ए माइनस सी हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरा ये टू सी प्लस ए।
क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे एक्सपेंड कर सकते हैं वन के अलोंग, तो कर लेते हैं expand delta equal to A plus B plus C into में वन के अलोंग एक्सपेंड करेंगे, ये कट गया, ये कट गया, तो यहाँ पे क्या होगा बच्चों, ए प्लस टू बी की multiply A plus two C से माइनस में ए माइनस बी की मल्टीप्लाई किससे, ए माइनस सी से। इसको सिंप्लीफाई करेंगे अब, तो डेल्टा इक्वल टू क्या आ गया, A plus B plus C into में यहाँ पे ए की ए से मल्टीप्लाई ए स्क्वायर, ए की टू सी से मल्टीप्लाई करेंगे टू ए सी, थोड़ी सी कैलकुलेशन है, टू बी की ए से करेंगे तो प्लस का two A B, two B की टू सी से करेंगे तो प्लस का प्लस का क्या आ गया फोर बी सी। आगे माइनस को यहां पे रहने दो इनटू में, पहले अंदर की मल्टीप्लाई करके आओ, ए की ए से मल्टीप्लाई ए स्क्वायर, ए की सी से मल्टीप्लाई माइनस का ए सी, माइनस बी किससे करेंगे माइनस का ए बी, माइनस बी की माइनस सी किससे करेंगे प्लस का बी सी। ठीक है, अब माइनस को अंदर लेके जाएंगे बस, डेल्टा इज इक्वल टू क्या आ गया, A plus B plus C into A square plus two A C plus two A B plus में फोर बी सी, माइनस को अंदर लेके गए माइनस का ए स्क्वायर प्लस का ए सी प्लस का ए बी और माइनस का बी सी। ये चीज क्लियर हो गई या नहीं होगी? अब देखो यहाँ पे डेल्टा इज इक्वल टू क्या हो गया बच्चों, A plus B plus C into A square से ए स्क्वायर कट गया, कुछ और भी कट रहा है नहीं, और कुछ नहीं कट रहा, तो देखो टू ए सी और ए सी क्या हो गया, thrice of A C, two A B और ए बी क्या हो गया, thrice of A B, four B C में से बी सी गया तो प्लस में थ्राइस ऑफ बी सी। अब इन तीनों से क्या आ रहा है हमारा थ्री कॉमन, तो थ्री कॉमन ले लेंगे, thrice of A plus B plus C into में यहां पे क्या आ गया A B plus B C plus C A. तो यही तो हमें प्रूव करना था, इसको बस आगे पीछे लिखा है, कहीं कंफ्यूज हो जाओ। तो क्या हो गया यहाँ पे, ये हो गया हमारा आंसर, मतलब हेंस प्रूव्ड हमने कर लिया। हमें यहाँ पे डिटर्मिनेंट दे रखा है, इसको हमें वन के इक्वल प्रूव करना है, तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। सबसे पहले क्या करते हैं, इसको डेल्टा इक्वल टू लिख लेते हैं elements one two three, one plus P, three plus two P, six plus three P, फिर one plus P plus Q, four plus three P plus two Q और ten plus six P plus three Q. ये हमें डिटर्मिनेंट दे रखा है। कुछ बर्ड्स की आवाज आ रही है, शायद डिस्टर्बेंस तो नहीं हो रहा होगा, नेचुरल आवाज है, तो थोड़ा सा इग्नोर करके अपने कंसंट्रेशन यहां पे रखो क्वेश्चंस के ऊपर। अब बच्चों देखो, हमें इसको वन के इक्वल प्रूव करना है, तो हम किसी भी डिटर्मिनेंट को सोल्व आउट करते करने से पहले हमारे माइंड में क्या रहता है कि हम कोरस्पॉन्डिंग कहीं ना कहीं दो वैल्यू जीरो बना दें, किसी कॉलम में या किसी रो में। तो बस वही देखते हुए हमें ऑपरेशन लगाना है। इसको जीरो कैसे बना सकता हूं मैं?
अगर मैं ऊपर वाली को टू से मल्टीप्लाई करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दूं तो जीरो बन जाएगा। इसको जीरो कैसे बना सकता हूं? ऊपर वाली को थ्री से मल्टीप्लाई करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दूं, ये भी जीरो बन जाएगा। बस दो फॉर्मूले बन गए हमारे, दो हमारे जो ऑपरेशन है वो क्या बन जाएंगे, R two goes to R two minus two R one और R three goes to R three minus three R one. ये दो ऑपरेशन लगा दो बस। पहले सेकंड वाला ऑपरेशन लगाएंगे, उसके लिए देखो ध्यान से, आर वन रो को फिक्स रखो, उसमें कोई चेंज नहीं किया हमने, one one plus P, one plus P plus Q. इसमें इस वाली पे आ जाओ। अब टू माइनस ऑफ टू करेंगे जीरो, ऊपर वाली को टू से मल्टीप्लाई करना है तो यहां पे देखो three plus two P minus, ऊपर वाली को टू से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू माइनस का टू पी, टू पी से टू पी कट गया, थ्री माइनस टू क्या आ गया यहाँ पे वन आ गया मेरे पास। क्लियर? यहाँ पे क्या आ जाएगा मेरे पास, ये आ जाएगा यहाँ पे टू प्लस पी बच जाएगा बस। आगे आ जाओ, थ्री माइनस थ्री करेंगे जीरो, ऊपर वाली को थ्री से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करना है, सिक्स प्लस थ्री में से माइनस का ये करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री और यहाँ पे आ जाएगा मेरा सेवन प्लस ये बच जाएगा थ्री पी। ये आ गया मेरे पास। अब देखो एक्सपेंड करना कितनी इजी हो गया यहां से, तो delta equal to one into ये कट गया ये कट गया, इसकी इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो seven plus three P minus में इसकी इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो three into two plus P, तो क्या आ गया delta equal to seven plus three P minus three के अंदर मल्टीप्लाई माइनस का सिक्स माइनस का three P, minus three P से थ्री पी कट गया तो डेल्टा इज इक्वल टू क्या आ गया सेवन माइनस सिक्स वन के। तो यहाँ पे क्या प्रूव कर दिया बच्चों आपने, left hand side equal to right hand side. बड़ा ही इजी क्वेश्चन था सर। हमें यहाँ पे डिटर्मिनेंट दे रखा है, इसको हमें जीरो के इक्वल प्रूव करना है, तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे हम, इसको हम डेल्टा एज्यूम कर लेते हैं जो भी हमें गिवन डिटर्मिनेंट है। ध्यान से लिखना क्या है, साइन अल्फा कोस अल्फा। अब ये ट्राइगोनोमेट्री पीछा नहीं छोड़ती कहीं भी, cos of alpha plus delta. यहां पे क्या है हमारे पास, साइन बीटा और कोस बीटा और cos of beta plus delta. यहां पे साइन गामा कोस गामा और cos of gamma plus delta, ये हमें यहां पे डिटर्मिनेंट दे रखा है। ठीक है, अब क्या करें हम यहां पे, सिंपल सा काम है, हमें एक फॉर्मूला नजर आ रहा है यहाँ पे cos A plus B, cos A plus B, cos A plus B, तो लगा देते हैं बस, और क्या कर सकते हैं हम यहाँ पे अभी। तो क्या है हमारे पास, साइन अल्फा, साइन बीटा और साइन गामा। यहां पे क्या है, cos alpha, cos beta, cos gamma. इसको अगर हम ब्रेक करें फॉर्मूले में तो क्या बनेगा, कोस अल्फा और कोस डेल्टा माइनस में साइन अल्फा और साइन डेल्टा।
यहां पे भी यही बनेगा हमारा सेम एज इट इज, क्या बनेगा कोस बीटा और कोस डेल्टा माइनस में साइन बीटा और साइन डेल्टा। इसको देखो यहां पे क्या बनेगा cos gamma cos delta minus में साइन गामा साइन डेल्टा। ये आ गया मेरे पास। अब ध्यान दो यहां पे राइट हैंड साइड हमें जीरो बनाना है। अब जीरो बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक तो इसको एक्सपेंड करें, कोई ऑपरेशन लगाए बहुत सारे, तो बड़ी डिफिकल्टी होगी, बहुत लंबा चौड़ा क्वेश्चन बन जाएगा। दूसरा काम क्या होता है, अगर मैं किसी कोरस्पॉन्डिंग पूरी की पूरी कॉलम को जीरो बना दूं या किसी एक रो को जीरो बना दूं तो मेरे पास सारा डिटर्मिनेंट का रिजल्ट जीरो हो जाएगा। हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? तो मैं क्या करूं, यहां पे देखो cos alpha cos delta minus में साइन अल्फा साइन डेल्टा है। अगर इन दोनों में इसको और इसको ऐड करता हूं मैं कुछ मल्टीप्लाई करके, तो मेरा जीरो बन सकता है। देखो क्या करना है, मेरी ये कौन सी कॉलम है, सी थ्री। सी थ्री कॉलम में मैं क्या करूं, सी थ्री प्लस इसमें ऐड किया मैंने इसको, ये कौन सा है हमारा साइन अल्फा है। साइन अल्फा के साथ देखो क्या है, साइन डेल्टा होना चाहिए, तो इसको क्या करूं मैं, सी वन कॉलम को साइन डेल्टा से मल्टीप्लाई करके ऐड करूं। फिर हमारे पास क्या है यहां पे, ये कोस अल्फा है, यहां पे प्लस का कोस अल्फा है, तो इसको मैं क्या करूं माइनस का, ये कौन सी कॉलम है सी टू को हम कोस डेल्टा से मल्टीप्लाई करके ऐड करें। कोस अल्फा तो है, कोस डेल्टा नहीं है, तो इसके साथ कोस डेल्टा बनाने के लिए सी टू को क्या करना पड़ेगा, मुझे कोस डेल्टा से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो देखते हैं अब क्या बनेगा हमारा delta equal to first second column तो एज इट इज रहेंगी हमारी, क्या है साइन अल्फा साइन बीटा और साइन गामा, यहां पे cos alpha cos beta cos gamma. अब इधर आ जाओ बच्चों, एक दिखाऊंगा मैं, ये वाली थी हमारे पास वैल्यू, तो क्या थी cos alpha cos delta minus में साइन अल्फा साइन डेल्टा, ये तो होगी सी थ्री। प्लस में क्या करना है मुझे C one into sine delta, इसको साइन डेल्टा से मल्टीप्लाई करके ऐड करना है, तो यहां पे क्या हो जाएगा प्लस में साइन अल्फा साइन डेल्टा हो गया। फिर माइनस करना है मुझे सी टू कॉलम को कोस डेल्टा से मल्टीप्लाई करके, इसको कोस डेल्टा से मल्टीप्लाई करेंगे तो कोस अल्फा कोस डेल्टा। अब देखो कोस अल्फा कोस डेल्टा से ये कट गया, इससे ये कट गया, अब क्या बन गया जीरो। सिमिलरली यहां पे भी क्या बन जाएगा जीरो और ये भी जीरो। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, as C three column is zero so delta is equal to क्या हो जाएगा जीरो। बस यही प्रूव करना था। Left hand side is equal to क्या हो गई हमारी राइट हैंड साइड के।
Solve the system of equations. हमें यहाँ पे सिस्टम ऑफ इक्वेशन दे रखी है और इनको सोल्व आउट करना है। मतलब जो भी वेरिएबल इक्वेशंस में है उनकी वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्या काम है, यहाँ पे देखो टू बाई एक्स दे रखा है, थ्री बाई वाई दे रखा है, टेन बाई जेड दे रखा है, रेसिप्रोकल फॉर्म में दे रखी है हमें वेरिएबल। तो हम क्या करेंगे, इनको एज्यूम कर लेते हैं। लेट वन बाई एक्स को आप ए मान लो, वन बाई वाई को आप बी मान लो और वन बाई जेड को आप सी मान लो। या फिर यहां पे क्या मान सकते हैं आप, यू वी डब्ल्यू भी मान सकते हैं, कोई और भी मान सकते हैं, पी क्यू आर बी और कुछ भी जो भी आपका दिल करे। तो ये इक्वेशन देखो टू बाई एक्स थी तो क्या बन गई ये टू ए, ये प्लस का थ्री बी प्लस का ten C is equal to four. ये क्या बन जाएगी हमारी फोर ए माइनस का सिक्स बी प्लस का five C equal to one. ये क्या बन जाएगी सिक्स ए प्लस में नाइन बी माइनस में twenty C is equal to two. बन गई या नहीं बन गई? अब इससे हम मैट्रिक्स ए फॉर्म करेंगे तो क्या होगी हमारी मैट्रिक्स ए, कॉरस्पॉन्डिंग कोफिशिएंट्स ले लो वेरिएबल के, टू थ्री टेन, तो ये आ गया टू थ्री टेन, फिर फोर माइनस सिक्स फाइव, फिर सिक्स नाइन और माइनस का ट्वेंटी। अब सॉल्यूशन कैसे निकलता है हमारा, यहाँ पे ए तो आ गया हमारा, एक्स मैट्रिक्स क्या बनेगी, वेरिएबल्स क्या क्या है हमारे, ए बी सी है। अब A B C, A B C लेके चलेंगे क्योंकि हमने कन्वर्ट कर लिया उनको। और बी मैट्रिक्स में क्या आता है हमारे, जो भी कांस्टेंट है फोर वन और टू, तो फोर वन और टू। अब सॉल्यूशन कैसे निकलता है हमारा, देखो A X is equal to B होता है हमारे लीनियर इक्वेशन की फॉर्म। अब हमें एक्स निकालना है तो ए को राइट साइड लेके जाएंगे तो A inverse into B, B matrix तो है, ए इनवर्स निकालना पड़ेगा हमें इस मैट्रिक्स से। ए इनवर्स के लिए हमें क्या निकालने पड़ेंगे, पहले कोफैक्टर ए वन वन निकालो। ए वन वन क्या होगा हमारा, माइनस वन की power one plus one into M one one, तो क्या हो जाएगा माइनस वन की power one plus one, one हो गया ये। एम वन वन का मतलब इसको इसको कट गया, माइनस ट्वेंटी की माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो गया प्लस का वन ट्वेंटी माइनस में नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, तो ये क्या आ गया मेरे पास सेवेंटी फाइव, तो ए वन वन आ गया सेवेंटी फाइव। ऐसे ही हम ए वन टू निकाल लेंगे, वो क्या आ जाएगा मेरा one one zero. A one three निकाल लेंगे, वो आ जाएगा मेरा seventy two. A two one निकाल लेंगे, निकालने आते हैं आपको, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे इनके ऊपर, one fifty. A two two निकाल लेंगे, ये आएगा माइनस का हंड्रेड। ए टू थ्री निकाल लेंगे तो ए टू थ्री आ जाएगा मेरा जीरो। ए थ्री वन निकाल लेंगे तो क्या आ जाएगा सेवेंटी फाइव। ए थ्री टू निकाल लेंगे तो ये आ गया थर्टी, और ए थ्री थ्री निकाल लेंगे तो ये आ गया माइनस का ट्वेंटी फोर। मैंने रफ साइड निकाल रखे हैं, कहीं ये सोचो सर इतनी स्पीड से कैसे हो गई ये, क्योंकि बड़ी कैलकुलेशन थी, छोटी होती तो एक साथ साथ के साथ हो जाती। अब हमारे पास क्या आ गया यहाँ पे, एड ज्वाइंट ऑफ ए निकालना है हमें, तो कोरस्पॉन्डिंग जो जो एलिमेंट्स आए रख लो, seventy five one one zero seventy two, फिर वन फिफ्टी माइनस का हंड्रेड जीरो, फिर सेवेंटी फाइव थर्टी और माइनस का ट्वेंटी फोर। इसका क्या करेंगे बच्चों, ट्रांसपोज।
तो एडजॉइंट ऑफ ए किसके इक्वल हुआ हमारा, रो की कॉलम बना लो, 75 1 1 0 72, ये 150 माइनस का 100 और 0, ये 75 30 और माइनस का 24, ये आ गया मेरे पास एडजॉइंट ऑफ ए, ए आ गया। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब हमें क्या चाहिए बच्चों, डिटर्मिनेंट ऑफ ए चाहिए, तभी तो इनवर्स निकलेगा। डिटर्मिनेंट ऑफ ए कैसे निकलेगा, टू इंटू ये लाइन कट गई, ये कट गई, यहाँ पे क्या हो गया हमारा 120 माइनस में 45, फिर माइनस थ्री इंटू ये लाइन कट गई, ये कट गई, तो माइनस ट्वेंटी की फोर से माइनस का एट्टी, सिक्स फाइव जा माइनस का थर्टी, फिर यहाँ पे प्लस में टेन इंटू ये कट गया, ये कट गया, नाइन फोर जा क्या हो गया थर्टी सिक्स, माइनस माइनस क्या हो गया थर्टी सिक्स, तो प्लस का थर्टी सिक्स। सिंप्लीफाई करो, वन ट्वेंटी में से फोर्टी फाइव गया, सेवेंटी फाइव टू जा क्या हो गया वन फिफ्टी, यहाँ पे एट्टी और थ्री क्या हो गया हमारा one one zero, one one zero की थ्री से मल्टीप्लाई माइनस का three three zero, thirty six और थर्टी सिक्स क्या हो गया सेवेंटी टू की टेन से मल्टीप्लाई सेवन ट्वेंटी। क्लियर। अब यहां पे देखो हमारे पास क्या आ गया, कुछ नहीं आया, यहाँ पे हमने गड़बड़ कर दी, माइनस का वन वन टेन था, माइनस थ्री से की तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब इनको एडिशन करो, यहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री और फाइव एट्टी हो गया, ये आ गया मेरे पास ट्वेल्व हंड्रेड, डिटर्मिनेंट ए आ चुका। क्लियर है। अब हमें ए इनवर्स लिखना है, लिख देते हैं। ए इनवर्स किसके इक्वल होता है हमारा, one by determinant of A into adjoint of A. तो A inverse is equal to क्या हो गया, one by determinant of A कितना निकाला है ट्वेल्व हंड्रेड, और एडजॉइंट ए क्या निकाला था अभी हमारे पास था, ये रहा, लिख देंगे ये seventy five one fifty seventy five one one zero minus का हंड्रेड थर्टी सेवेंटी टू जीरो और माइनस ट्वेंटी फोर, ए इनवर्स लिख दिया। अब देखो हमें क्या करना है, यहां पे हमारे पास क्या होता है, x is equal to A inverse B, क्या होता है x is equal to A inverse B. A inverse निकल गया, बी मैट्रिक्स पता है, रखो वैल्यूज भाई। X is equal to A inverse क्या है one by twelve hundred into में सेवेंटी फाइव वन फिफ्टी और seventy five one one zero minus का हंड्रेड थर्टी सेवेंटी टू जीरो और माइनस ट्वेंटी फोर। इसकी मल्टीप्लाई किससे होगी, बी मैट्रिक्स से। बर्ड्स की बहुत ज्यादा आवाज आ रही है, शायद डिस्टर्बेंस तो नहीं होनी चाहिए क्योंकि नेचुरल आवाज है, ठीक है। वैसे कोई बैकग्राउंड म्यूजिक साथ के साथ यहाँ पे आ रहा है तो टेंशन मत लेना, थोड़ा सा ध्यान यहाँ पे केंद्रित करो। बी की वैल्यू क्या है फोर वन टू, तो यहाँ पे लिख देंगे फोर वन टू, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे x is equal to one by twelve hundred into seventy five की फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवेंटी फाइव टू जब वन फिफ्टी होता है, फोर की करेंगे तो थ्री हंड्रेड, वन फिफ्टी की वन से करेंगे प्लस का वन फिफ्टी, सेवेंटी फाइव की टू से करेंगे प्लस का वन फिफ्टी, फिर वन वन जीरो की फोर से करेंगे तो फोर फोर्टी, माइनस हंड्रेड की वन से की तो माइनस का हंड्रेड, थर्टी की टू से की तो प्लस का सिक्सटी, सेवेंटी टू की फोर से करेंगे तो फोर टू जा एट हो गया, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट हो गया, टू एटी एट हो गया। जीरो की वन से करेंगे तो हमारा क्या हो गया, जीरो हो गया। माइनस ट्वेंटी फोर की टू से करेंगे तो माइनस का फोर्टी एट हो गया। क्लियर है या नहीं है? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब यहां पे x is equal to क्या आ गया, one by twelve hundred into में थ्री हंड्रेड और थ्री हंड्रेड क्या हो गया, सिक्स हंड्रेड। यहां पे हंड्रेड सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये आ गया मेरे पास फोर हंड्रेड और ये आ गया two forty. One by twelve hundred को अंदर लेके जाओ तो x is equal to क्या आ गया, यहाँ पे six hundred by twelve hundred करेंगे तो वन बाई टू आ गया, four hundred by twelve hundred करेंगे तो वन बाई थ्री आ गया, टू फोर्टी बाई ट्वेल्व हंड्रेड करेंगे तो वन बाई फाइव आ गया। अब x क्या मानना था आपने, ध्यान से देखो, ए बी सी वेरिएबल थे हमारे और ये क्या आ गया हमारे one by two, one by three, one by five. Means A is equal to आ गया one by two, B is equal to आ गया वन बाई थ्री और सी इज इक्वल टू आ गया बच्चों वन बाई फाइव। बट ए की किसके इक्वल था, वन बाई एक्स के इक्वल। हमें तो चाहिए एक्स की वैल्यू, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इनका रेसिप्रोकल करना पड़ेगा। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसका रेसिप्रोकल टू, वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसका रेसिप्रोकल थ्री, जेड की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसका रेसिप्रोकल फाइव। यही तो थी ना, one by x equal to A था, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, ए की वैल्यू की रेसिप्रोकल, तो वही हमने कर दिया और ये आ गया answer. If A B C are in AP then the determinant equal to क्या होगा। हमें यहां पे एक डिटर्मिनेंट दे रखा है, इसका हमें सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे, ऑप्शन ना देके अगर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ ले तो कैसे करेंगे। अब याद नहीं करने, ऑप्शन वाले क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, बिल्कुल अच्छे से करना, मैं सभी क्वेश्चंस करवा रहा हूं। यहां पे हमें ये डिटर्मिनेंट दे रखा है तो आपको क्या करना है, इसको डेल्टा के इक्वल एज्यूम कर लेना है। एक्स प्लस टू दे रखा है, एक्स प्लस थ्री दे रखा है, एक्स प्लस टू ए दे रखा है। ये एक्स प्लस थ्री है, एक्स प्लस फोर है, एक्स प्लस टू बी है, फिर x प्लस फोर दे रखा है, x प्लस फाइव दे रखा है और x प्लस टू सी दे रखा है। क्या करें, बिल्कुल सिंपल सा काम है। अगर मैं इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करता हूं तो मेरे पास ये वाली कॉलम वन वन बन जाएगी। बस कौन सी कॉलम है, C two goes to C two में से सी वन को सब्ट्रैक्ट कर दो तो डेल्टा इक्वल टू क्या बन गया, सी वन कॉलम फिक्स रहेगी, x plus two, x plus three, x plus four. इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, थ्री माइनस टू क्या हो जाएगा, one, x minus x zero, ये भी वन, ये भी वन, ये हमारी सेम रहेगी x plus two A, x plus two B और एक्स प्लस टू सी। अब आपको पता है कोई भी कॉलम आपको अगर वन वन मिल जाती है तो कौन सा ऑपरेशन लगाते हैं हम, R two goes to R two minus R one और R three goes to R three minus R one.
ये ऑपरेशन लगेगा। तो क्या आ गया यहाँ पे डेल्टा इक्वल टू, फर्स्ट वाली रो सेम रहेगी हमारी, एक्स प्लस टू वन और एक्स प्लस टू ए। इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करो तो क्या बन जाएगा यहाँ पे, हमें क्या करना है, यहाँ पे बन जाएगा मेरे पास एक्स प्लस थ्री में से ये गया तो वन, और फिर ये वन माइनस वन क्या हो गया जीरो, और यहाँ पे क्या हो जाएगा two b minus two a. यहाँ पे इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे ये टू, ये हमारा जीरो और ये बन जाएगा two c minus two a. Clear हो गई बात, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें क्या करना है, इसके अलोंग एक्सपेंड करना है बच्चों, जो भी वन है ना इसके अलोंग एक्सपेंड। तो डेल्टा इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, ये ओड पोजीशन पे तो माइनस वन लिया जाता है डिटर्मिनेंट को सोल्व आउट करते टाइम, इनटू ये कट गया ये कट गया, इसकी इससे मल्टीप्लाई इसकी इससे मल्टीप्लाई, तो two c minus two a minus में two into two b minus two a. तो डेल्टा इक्वल टू क्या आ गया माइनस वन इंटू ये क्या है two c minus two a, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का फोर बी और माइनस माइनस प्लस का फोर ए। तो डेल्टा इज इक्वल टू क्या आ गया minus one into two c minus का टू ए फोर ए, तो क्या आ गया प्लस का टू ए और माइनस का फोर बी। तो delta is equal to minus को अंदर लेके जाएंगे तो क्या हो गया माइनस का टू सी माइनस का टू ए और प्लस का फोर बी। ठीक है, अब क्या कर सकते हैं यहाँ पे delta is equal to two common ले लिया, तो यहाँ पे फोर बी था ये टू बी बन गया, ये माइनस का सी माइनस का ए आ गया। अब ध्यान से देखो ए बी सी को बच्चों एपी में दे रखा है, हमारा ये तो ऑप्शन कोई भी नहीं है, तो यहाँ पे क्या दे रखा है A B C are in AP, are in AP, AP के अंदर है, तो क्या रिलेशन होगा हमारा, जो ये बी है twice of B is equal to क्या होगा ए प्लस सी के, यही तो रिलेशन होता है हमारा एपी के अंदर, क्लास टेंथ में पढ़ा है। जो मिडल वाली टर्म होती है बी इज इक्वल टू दोनों का हाफ होती है, ए प्लस सी का हाफ, तो twice of B is equal to A plus C, इनको इस तरफ लेके आएंगे तो twice of B minus A minus C is equal to क्या हो जाएगा जीरो, इसको जीरो पुट करेंगे तो डेल्टा इज इक्वल टू क्या आ गया जीरो। तो हमारा ऑप्शन क्या है ए करेक्ट हो जाएगा, या फिर इस तरीके से इसको सोल्व आउट करना भी आ सकता है। ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान से करना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। If X Y Z are non zero real numbers then the inverse of matrix A is, इस ए मैट्रिक्स का इनवर्स क्या होगा, तो कैसे निकलेगा, सिंपल सा काम है। सबसे पहले ए मैट्रिक्स जो दे रखी है वो लिख लो, X zero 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 Y zero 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 Z. पहला काम क्या करना है हमें डिटर्मिनेंट ए निकालना है, क्या होगा एक्स इंटू ये लाइन कट गई ये कट गई, वाई जेड की multiply Y Z minus zero हो गया, तो determinant A is equal to क्या आ गया मेरे पास एक्स वाई जेड आ गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे कोफैक्टर्स निकालने हैं बच्चों, क्योंकि एडजॉइंट ए चाहिए। ए वन वन कैसे निकलेगा, ये कट गया ये कट गया, तो वाई जेड आ गया हमारा।
ऐसे ही हम ए वन टू निकालेंगे वो जीरो आएगा, ए वन थ्री निकालेंगे वो भी जीरो आएगा, फिर ए टू वन निकालेंगे वो भी जीरो, ए टू टू निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा मेरा एक्स जेड हो जाएगा। A three one A A two three निकालेंगे वो भी जीरो आएगा, ए थ्री वन भी जीरो आएगा, ए थ्री टू भी जीरो आएगा और ए थ्री थ्री इवन है तो ये आ जाएगा एक्स वाई। तो एड ज्वाइंट ए क्या आ गया मेरे पास सीधा, ये आ जाएगा मेरा Y Z zero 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 X Z zero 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 X Y आ गया। अब ए इनवर्स किसके इक्वल होता है, one by determinant A into adjoint of A. तो A inverse is equal to क्या हो गया, वन बाय डेटर्मिनेंट ए क्या निकाला है आपने एक्स वाई जेड, और ये क्या है हमारा Y Z zero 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 X Z और zero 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 X Z X Y. Clear. अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देना है। A inverse is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे वाई जेड अपॉन में एक्स वाई जेड करेंगे तो क्या आ गया one by X zero zero, यहाँ पे zero one by Y zero, यहाँ पे zero zero one by Z. और इसको हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे एक्स को ऊपर लेंगे जाएंगे तो X inverse zero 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 Y inverse zero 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 Z inverse. अब इसका ऑप्शन चेक कर लो, ये ऑप्शन कौन सा है, A option is the correct option, या फिर इसका डायरेक्ट सॉल्यूशन भी पूछ सकता है, किस तरीके से करोगे, ये आ गया आंसर। यहाँ पे मैंने ट्रांसपोज डायरेक्ट करके लिख दिया था, कहीं ये सोचो ट्रांसपोज करो या डायरेक्टली लिखो, यही हमारी मैट्रिक्स रहेगी। कहीं ये सोचो सर एडजॉइंट ए में इसका ट्रांसपोज करेंगे, ट्रांसपोज कर लो, यही की यही मैट्रिक्स रहनी है दोबारा से, ठीक है। If A equal to this matrix where theta lie between zero to two pi, then इसका सॉल्यूशन क्या होगा, ये हमने फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे, बिल्कुल सिंपल है। इसको क्या करेंगे हम, A matrix is equal to हमें क्या दे रखी है, वन साइन थीटा और वन माइनस का साइन थीटा वन और sine theta minus one minus का साइन थीटा और वन दे रखा है। सबसे पहले क्या करेंगे हम, इसको डेटर्मिनेंट ए को सोल्व आउट करना है हमें, तो क्या करना पड़ेगा इसको, सबसे पहले किसी दो वैल्यूज को हमें जीरो बनाना पड़ेगा, तभी हम इजीली कर सकते हैं। बिल्कुल आसान है, कैसे करेंगे, अगर मैं यहां पे ऑपरेशन लगाता हूं R one goes to R one plus R three, इसमें इसको ऐड कर दूं, जीरो बन जाएगा। और क्या ऑपरेशन लगा दूं, R two goes to R two minus, क्या कर सकता हूं मैं, sine theta of R three कर दूं, आर थ्री को साइन थीटा से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड कर दूं तब भी हो जाएगा, और सब्ट्रैक्ट कर दूं। तो देखते हैं यहां पे क्या बनेगा मेरे पास, ये बन गया वन माइनस वन करेंगे तो क्या बन गया ये जीरो, ये भी sine theta minus sine theta क्या हो गया जीरो, यहां पे वन प्लस वन क्या हो गया टू। अब are to पे ऑपरेशन आ जाओ, माइनस का sine theta minus of one की साइन थीटा से ये भी क्या हो गया जीरो, यहां पे मेरे पास क्या आ जाएगा one plus sine square theta बन जाएगा, और यहां पे साइन थीटा दे रखा है मेरे पास, ये साइन थीटा रहेगा, साइन थीटा माइनस ये हमारा जीरो हो जाएगा, sine theta minus of sine theta R three था तो ये आ जाएगा जीरो, और ये हमारा सेम रहेगा माइनस वन माइनस का साइन थीटा और वन। अब इसको यहां पे क्या करेंगे, इवेल्युएट करेंगे, तो determinant A is equal to इसके अलोंग एक्सपेंड किया जाएगा, टू इंटू ये कट गया ये कट गया, इसकी इससे मल्टीप्लाई जीरो हो गया, तो माइनस इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास one plus sine square theta. ठीक है, तो हमारे पास determinant A is equal to क्या आ गया, one plus sine square theta into two. ये बात क्लियर हो गई। अब थीटा की वैल्यू क्या कही है उसने, जीरो से लेके टू पाई तक, तो यहां पे क्या करेंगे, थीटा इज इक्वल टू अगर मान लो आपका जीरो डिग्री पुट होता है या पाई पुट होता है या फिर टू पाई पुट होता है, तो हमारा डिटर्मिनेंट ए का सॉल्यूशन क्या आएगा बच्चों, ये देखो ये जीरो हो जाएगा, टू इंटू वन क्या आ जाएगा टू। अगर हमारा थीटा क्या हो, हम अगर मान लो पुट करें पाई बाई टू पुट करें, three pi by two put करें, इसके बीच में ही तो लाई कर रहा है, तो यहाँ पे देखो determinant A is equal to क्या हो जाएगा, two into one plus sine pi by two की वैल्यू क्या होती है वन, तो वन प्लस वन क्या होगा टू, टू जा फोर, डिटर्मिनेंट ए का सोल्यूशन क्या आएगा फोर। तो हमारे टू और फोर ऑप्शन हो जाएंगे यहाँ पे, तो ये टू और फोर कौन से में है, डी ऑप्शन में, तो डी ऑप्शन क्या हो गया हमारा करेक्ट ऑप्शन। आप इसको डायरेक्टली भी एक्सपेंड कर सकते हो, उससे भी हो जाएगा, उससे भी यही कंडीशन आएगी, उससे भी यही आंसर आने वाला है। क्लियर। अब ऑप्शन, अब ऑप्शन के अंदर क्या दे रखा है ध्यान से देखो, यहाँ पे हमारे को इक्वल टू दे रखा है, तो यहाँ पे हमें इक्वल टू में कैपिटल ब्रैकेट लेनी पड़ेगी, ये चीज ध्यान रखना। यहाँ पे इक्वल टू का साइन नहीं होता तो हम ओपन ब्रैकेट लिखते, इसलिए हमारा डी ऑप्शन करेक्ट है। कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे पूछिए, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.